और नहीं हुई है थोड़ा आपको बोले यह सर जस्क्राइब स्टार्ट कर रहे है ठीक ठीक ओके ठीक ओके ठीक है अजय सर आप तो इस पर कंटीन्यू करिए को कि रिकॉर्डिंग ओन कर दीगे करें आप आप अब इसके और स्क्रीन शेयर कर दें आप आप इस्क्रीन शेयर चेक करके सर को बता देंगे कि अ कि अ अभी तो इस्टूटें तो दिखने रहा है अभी तो इस्टूटेंट तो दिखने रहा है यूँ बोल रहा हूं कि यूट्यूब से दो रहे हूं है बच्चे स्ट्रीमिंग यूट्यूब के थ्रू हो रही है तो अराउंड अभी हंड्रेट स्टूडेंट्स के आप पास आ गये हैं और बाकी भी जॉइन होते जाएंगे तो मतलब वो यूट्यूब में देखिंगे इसको हां सर कुछ बच्चे यहां पर जॉइन होंगे बाकी मैग्जियों यूट्यूब पर रहेंगे आपका श्रवाजी कम्मिनिकेशन हो गया क्या मथाई जी सर्थ हां मथाई जी से हो गया सर वो वो मैसेज मेने कर दिया इनको अश्विन को अपना प्रोटोकॉल क्या रहे गाए बाट इसमिन स्क्रीन शेरिंग आप करोगे पी पीटि के लिए या हमको करने पड़ेगी यह एक्जाम आफिस में आजे सर हैं जिसे तो वहां से हो जाएगा मतलब मास्टर कंट्रोल वहीं पर है अर्यों अलाविन प्रेजेंटर्स टू शेर दे स्क्रीम एड प्रेजेंट नसर विए मेड को होस्ट तो खाली होस्ट ही शेयर कर पाएंगे वर्ट इपी वांट वी कन पर मेट एनीवन टूसेर अभी तक क्या करते रहे हैं सब्सक्राइब नॉर्मली तो हमने जो भी प्रेज अब वह चाहते हैं कि मैं शेयर करो तो मेरी इस्क्रीन और व्यासर की स्क्रीन दोनों जो है वह मैं शेयर कर दूंगा बारा से एक वाले सेशन में आपको बना दूंगा ठीक है कर रहा हूं अपने आपको हां अगले तीनों सेशन में मैं आप से साथ में रहूंगा आपके अजे सर ये सर और ये सर उट्रीन एक बार प्रेजेंट कर लिए तो पार का फीपिटी फीपिटी मेरे को स्वटीश्यार मेरफ को ट्वड़ा डाउन्लोड करना पड़े ला हाँ डाउन्लोड कर लीडियो उक यहाए झाल को अशुविल सर ऑटो एडविट माट में डाल सकते हैं तो चेलाज ऑटो एडमिट है बुद्धिन शॉच्त रहते हैं ना तरुपन को यह साउंडा यह थ्यूद्ध था था प्रॉबलम से गुगल को झाल झाल आज़े सर डाउनलड हो गया ठीक है सर I think we can start now Sharma sir Shall I start then? एक सर एक दो मिनिट और ठेल जाएं Okay आज़े सर का रीट कर देखें आज़े सर आप जब नेक्स बोले तो स्लाइड चेंज करते जाएं Okay sir आज़े सर यूूट्यूब पर आरांड रहांड है और यहां पर रांड सेवेंट इफाइव के आउन्गें सेवेंटन के आड़ाण यहां आज़े ओंगे अब शुरू कर देते हैं तरह ने तो अब इस अब अब बॉनिंग तो अल अब यू इस अब बॉनिंग कर देर के लिए अपने को मूट करना पड़ेगा ना आज हमारे बीच में प्रोफेसर तपन मुकरजी सर महजूद हैं यहाज इस इंडस्ट्री और इस इंडस्ट्री और प्रेक्टिकल इंडस्ट्री लाइफ से भी इस तो तू जास्ट गि今天 इस इसे इडस्ट्री इस्ट्रीट्ट्ट्ट्रीएं एडस्ट्रेब्टैकश असंडलर है इसeyeल जूदिए इस इंडस्टीट्टी लाइफ धी in 1971 तक and then he has also obtained diploma in from philips international institute netherlands with the specialization in medical electronics and equipments 17 साल तक सर ने स्जस्ट इस दी एक बहुत ही पॉपिलर टीचर के तरह फेबस हुए उसके बाद लगबग 29 वर्शों तक सर ने प्रिंट्रोनिक्स प्राइविट लिमिटेड के डारेक्टर रहे और अभी फिलाल सर फाउंडर एंड डारेक्टर टेक फोर्स कंपोजिट्स के हैं तो एक ब्रीफ इंट्रोड़क्शन है सर का बहुत सारी ऐसी चीजे हैं सर के पू देरे-देरे समझेंगे और बहुत सारी दूसर को एक बहुत ही पॉपिलर सिंगर की तरह भी ऐसी एस पहचानता है SGS ITS का एक सौंग होता था जिससे सर ने ही कंपोज किया था और सर ने ही उसे आवाज दी थी और भी बहुत सारी चीजें हैं जो सर के इस पूरी परस्टालिटी में आप अलग-अलग फैसेट में देखेंगे अभी फिलाल सर CIDI से भी associated है और CIDI में अपने कर देते हैं So those who are interested to really learn something practically, particularly from the project point of view and product point of view, both They can contact, he is a very simple person and always ready to help you Basically he is waiting for you, so with that invitation मैं अब सर को आमंत्रित करता हूं Sir, please Jai Hind, dear students Jai Hind, sir Jai Hind, sir I would like to start Okay, Jai Hind, I would like to start with the greetings to you and you can see the picture of an animal this picture was taken at Jim Corbett Park so it's an Indian animal very strange ये असा दिकता नही हैं but it's very but it's very 17,000 इसा उंब जढे ऀाट Só झाल पास लेगे कि अच्विन सर्ट की आवाज नहीं आ रही है यहां इसा लगारा सरकनेक्टिविटी गई सब्सक्राइब कॉल करें के हां में एक बर करता हूं झाल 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 मैं इंटरनेट वस गॉन फॉर समें अम आडिबल नाउ यह सब्सक्राइब को अपने आसपास क्या हो रहा है उस्ते कड़ी नजर रखी है। झाल बिल रखर ऑत करट। झाल अबते के वी साथ यहाँ वाँ यही नजर रखर्त find out what's the reason it may result into an accident okay next slide please so I will talk previously firstly first I will talk about relation between a student and a teacher okay and what develops a good student-teacher relationship next slide so let me share with you some of my thoughts about teacher-student relationship next slide so I'm starting with a small story one day a family was sitting around dinner table there was a CEO and there was a teacher also in that family gathering next slide next what oh please the previous slide what a kid going to learn from someone who decided his best option in life to become a teacher next slide you are a teacher Anju be honest what do you make he asked the teacher okay next slide Anju the teacher was silent for a few seconds then she said number one next next I make kids sit to 40 minutes of the class time when their parents can't make them sit for five minutes without an iPad game or movie next slide I make the student work harder than they ever thought they could next slide I make students wonder next slide I make them question next I make them have respect and take responsibility for their actions next slide I make them read read and read next slide finally I make them understand that if they use the gift they were given work hard and follow their hearts they can succeed in life next slide so then when people try to judge me by what I make I can hold my head up high and pay no attention because they are ignorant next slide I want to you want you want to know what I make I make a difference what do you make Mr. CEO so the students you have understood what the teachers do so let me tell something to the teachers also what makes a good teacher number one next slide a good education can change everyone anyone but a good teacher can change everything so this is the property of a good teacher quality of teaching emerges from culture which gets built up over a time but needs to be maintained a teacher has to maintain the quality as a naked hum of my please please remain in the previous slide so it's not that my teacher remains the quality of teaching should remain the same throughout your life and throughout your life you have to remain a teacher next slide now we all know I am just giving example of a scientific example you know that the liquids they always flow from upper level to lower level and same is the case with knowledge knowledge always flows from upper level to lower level so suppose that means a teacher is just like filling water into a bowl suppose there is a bowl kept at a low level and there is knowledge in another container and suppose the teacher keeps the container at a high level and start pouring water into the bowl how much water will remain in the bowl how much water will remain in the bowl and most of the will splash so if you remain in the high level and pour the water in the bowl you know that the water will most of the water will splash out and very little will be going into the bowl same is with the knowledge if the teacher thinks okay I am PhD and then starts talking in his own in his language of a PhD person students will not understand everything will go above his head now how do I fill the bowl properly next slide I bring the container close to the bowl and then pour that means the teacher has to come down to the level of the student and then talk to them the students will understand the teacher has to lift the level of the student gradually not all of a sudden the teacher will come down to his level and talk and gradually the student will go on learning his level will go on increasing next slide please so there are 10 skills of a teacher teacher has to be tolerant teacher has to be capable of storytelling so by telling the story because people are very much interested in story so you go on telling the story suppose the teacher is telling about squirrel cage motor the teacher has to tell why it is called squirrel cage motor because its armature conductors are formed in the form of a cage so the scientist who developed it he thought okay it is just like the cage for a squirrel so these things should be told to the student if you tell this like this the student will always remember it okay so there are so many other things which the teacher must have next slide please and what about the students so let us see what the students have the students have to maintain self-discipline the students must be disciplined the students should be should adhere to the values yeah you can students should be should adhere to the values okay next slide you should have faith in yourself please keep this slide i will tell you an example i'll just tell you an example give you an example i was a student of ninth class probably and we had a maths teacher it was not in indoor in ajmer i used to study in those days so maths teacher was very very people used to fear him very much he was solving a problem on the board and suddenly he got stuck he was not able to find why he is not getting the proper answer so he suddenly he said, he told the students I don't know why I got stuck up so then I raised my hand like this all my friends who were sitting me they were very much scared but then I had the confidence I told the teacher sir I can solve it he called me on the dais I solved the question on the board he was very happy he immediately went to his pocket and found a you know for a chavanni and gave it to me that was the price I still have that chavanni with me so you must have faith in yourself that yes you know so that faith you should have as a student next slide have resolute attitude again I will tell you a story about this resolute miss up bill cool aap joe samashti hain uske oka dradk hona chai so a story of Vivekananda Vivekananda was a student and his teacher gave him some homework he went to home and then he saw call and he came back and there was a question capital of USA he wrote Washington teacher was angry a student like you make such a mistake capital of USA is not Washington it is New York he said no sir it is Washington teacher was very angry took a cane and started beating Vivekananda but he maintained his attitude he just went on saying no sir I am not I am not wrong I am correct capital of USA is Washington suddenly the teacher was very angry and he went to the cupboard and took out the book and found out and he was very sorry he was wrong he was wrong so the student maintained his attitude he would dradhe he was dradhe but he was polite that is another important thing the student फुल सक्टी है ... रिखे यह श्वा उख ओश वाल जात एक ट檬 लेस्ट गाल। ओवालो करन डिश वाल बादि En great उटत अ कन बादित? एक जा सब्सक्ट यह इफ उस थे एफूब कहुवने श्टैनर लेख टन टैनर लेट चेंद ग्ट मोलेट। about his idea, he knew it, because he was confident that he's right. Next slide. The students should avoid confusions. Many times I found that during the class, I always allowed the students to stop me and ask questions. But many times I found the students are asking questions which are not correct. They were confused. So, you should avoid confusions. It will create irritation between you, the teacher and also your class fellows. Next. Oh, you can see a hard truth. Somebody said that a wife is a wife no matter who you are. Okay, next slide please. A student must be made to realize that, next slide, a teacher is a teacher no matter who you are you are. Shiva ji ke, please, please, previous slide. Shiva ji ke guru, just sadhu te, dhani nahi te, shiva ji, shiva ji maharaj bada samraji shthafit kar liya tha, leakin phir bhi, unke guru, unke guru hai, shiva ji unke saamne, she is chuka. So, ultimately no one can teach you to be a good student. You have to be a good student. You have to decide that, yes, I have to be a good student. Let me tell you about a boy. This is also very important. That as a student, what do you learn? And if you don't make use of your whatever you have learned, then your learning is of course. Okay, so let us take the next slide. I will again tell you a story. There was a village in India where there was a boy who used to draw very nice pictures. And he was expert in drawing the pictures of temples and buildings. People used to like his work. He studied a little in the village, but then for higher studies, he had to go to the city. So he went to Vararasi, which was near that village. Next slide. So he went to Vararasi and started studying there. He studied, he studied architecture. He became a very famous architect. He used to solve the problems of people. People used to come to him and they used to get nice designs from him. So he became very famous. So he went to Nalanda. Nalanda was in those days the university. He studied there and became very popular because he was very nice in designing of buildings etc. So his fame reached the years of next slide. Vishwakarma, the architect of gods. You can say he is the god of the engineers. Shabakarma, shabakarma, the architect of the university that was an ace, Joseph Sahab, He was a strong entrepreneur. Shabakarma, shabakarma, he was a good dancer. Shabakarma, that's very popular, Shabakarma, the course of the university. Shabakarma, you can to give a picture of a PhD and the professor of Janan Karni . पहले बोलते हैं मैं पहले से हिंदी में बोलता है कोई बात नहीं कोई बात नहीं आप फिर से पीछे चले जाए जी फिर थोड़ा पीछे ले लिजिए मैं हिंदुस्तान के गाओं की बात कह रहा था गाओं में एक लड़का रहता था जो बहुत अच्छी चित्रकारी करता था खास तौर पे मंदिरों के चित्र बहुत अच्छे बनाता था वह उसकी काफी तारीफ होती थी थोड़ी बहुत पढ़ाई लिखाई गाओं में की उस वुइसमें आर्कि टेक्टिरि मतलब भवण-णिन्मान-कला पड़ा उसमें और उसमें वुच्छ चाहिए तो वह और भी पढ़ना च्छाता था इसलिए नालंदा विश्व विज्यले में पहुंच गया है नालंदा विश्व विद्याले में भी उसमें भवन निर्मान कला बहुत अच्छी तरह सीखी उसकी जो तारीफ है वो पहुंच गई विश्वकर्मा के कानों में नेक्स लाइड तो विश्वकर्मा बड़े फुश्वे उन्होंने सुचा मैं इस लड़के से मिलना चाहूंगा तो उन्होंने एक व्यापारी का भेश बनाय और पहुंच के उस लड़के के पास और लड़के से बात करने लगे तो लड़के से बात करके तो वो बहुत प्रभावित हुए तो उन्होंने पूछा लड़के से अब तुमारी क्या इच्छा आगे क्या करना चाहोगे तो लड़के ने कहा मैं अब मैं जाके विश्वकर क्यों 무슨 का पिंगो अपने यहां के लोगों के लिए कुछ नहीं करना अ कि म anál सिए हैं मैं तोछ क्षव करना चाहए आप और पढ़ना हो और पढ़नगा और पढ़ना भुथ ज्ञान प्राप्त निया मीं तरहरों कि अट में मैं में नहीं लूंगा और तुमने मिnetे जमकल्ऽ अगली स्लाइड, जब हम कुछ चीज किसी प्रोफेशन के बारे में सीखते हैं, तो ये सिर्फ ज्यान प्राफ्ट करने के लिए नहीं सीखते हैं, ज्यान तो प्राफ्ट होता ही हमको, लेकिन उस ज्यान का उपयोग करने के लिए, जन साधारन उस ज्यान से फायदा उठा सके इसलिए हम ग्यान को प्राप्ट करते हैं जिस समाज में हम रहते हैं उसमें हम उसके लोगों को हमारे ग्यान से कुछ फायदा हो इसलिए हम ग्यान प्राप्ट करते हैं अपने लाब के लिए नहीं तो ये हर इंजिनियर को इस बात को ध्यान में रखना होगा ठीक, आप पढ़िये, B.E. कीजिए, M.E. कीजिए, पीएजडी कीजिए, लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि हमको अपनी ज्यान का इस तरह के उसे उपयोग करना है जिससे हमारे समाज को लाब तोंच सके हैं, अगली स्लाइट, सब मेरे कुछ और विचार हैं, अगली स्ल कीजिए आप जानते हquar lifelong की चानक यह कहानित, बहुत सारी पूस्टक यूशन रहे हैं उनोंने काफी कुछ ग्यान की बाते लिखिए हैं, अगली स्लाइट पीज, दुनिया में तीन तरह के लोग होते हैं जो पहला वेक्ति हैं वो किसी भी काम को शुरू करने के पहले बहुत जिजकता है क्योंकि उसको डर है कि शायद वो सफल नहीं हो सकेगा ऐसे लोगों को कहते हैं अधम अगली स्लैट दूसरे तरह के लोग ऐसे होते हैं जो काम तो शुरू कर देते हैं लेकि फिर उसको छोड़ देते हैं क्योंकि उनको लगता है कि काफी समस्या है इस काम में तो छोड़ देते हैं ऐसे लोगों को कहते हैं मध्यम तीसरे तरह के लोग होते हैं ऐसे लोग जो काम को शुरू करते हैं और तब तक करते रहते हैं जब तक उनको सफलता नहीं मिल जाए कुछ भी हो जाए हर तरह की समस्याओं का समाधान करते हैं और उसके बाद काम को करते हैं ऐसे लोगों कहते ह है उत्तम है तो चात्रों आपको अधम नहीं बनना है मध्यम नहीं बनना है आपको उत्तम बनना है अगली स्लाइड कि इसको रोके रखना स्लाइड को अब मैं आपको से पूछना चाहूंगा कि are you happy क्या आप आप खुश हैं यह प्रश्ण मैं टीचर से भी पूछूंगा और स्टूडेंट से भी पूछूंगा एक विद्याती रूप के रूप में क्या आप खुश है कि आपको इंजिनेरिंग कॉलिज में दाफला मिल गया है क्योंकि मैं जानता हूं कई विद्याती ऐसे भी होंगी जिनको उनके पैरेंट्स ने जबरदस्ती भेज जाएं इंजिनेरिंग में क्योंकि मेरे समय में भी ऐसे स्टूडेंट्स थे मैं दो उधारन दूँगा मेरे समय के मेरे समय में एक मेरा दोस्त था वो मैं हमके नाम नहीं लेना चाओंगा वो दोस्त एकदम पढ़ने लिखने में ठीक नहीं था बड़ी मुश्किल से पास होता था लेकिन उसकी अंग्रेजी बहुत बढ़िया थी उसको अंग्रेजी साहिटे में बहुत बढ़िया रुची थी बहुत अच्छी जानकारी बढ़िया थी वह बहुत अंग्रेजी साहिटे की पुस्तके पढ़ता रहता था और बहुत अच्छा ज्यान था उसका है वो किसी तरह से कौने से निकल तो गया लेकिन उसना इंजिनेरिंग नहीं की वह किसी स्कूल में जाके अंग्रेजी का शिक्षक हो गया और वो उसने इतनी तरक्की की, वो धिरे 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 उसी स्कूल का प्रिंसिपल बन गया, बाद में उसने अपनी स्कूल खोल ली, अभी वो विदेश में है, इंगलेंड, तो आप देखिए, वो खुश अंजिनियर बनके, तो उसने अपनी लाइन पकड़ ली, एक औ कोपर विद्ध्यार्थी था, वो भूत ही खराब था, बतलququ उसको तो पार वह पास ही नहीं हो पा रहा था, उसने में हमारे 5 विय शूर्ष था, मिलता था, सेगेडियर में ही अटकता रह रहा था, तो उसने आके en केरा मित्र था जो गणित बहुत अच्छी पड़ा ले कि जब तुमको आता नहीं है तो क्यों आए हो इंजिनेजिंग ले तो वो मैंनो उससे कहा अगर तुम क्योंकि तुम किसान के बेटे हो तुमारे पास इतनी बड़ी जमीन है खेती की कि अग्यों कि तुम तुम कम से कम हायर सेकेंडरी तो पास हो उस समय जादा पढ़ाई होती नहीं थी बहुत 50 साल पहले की बात कर रहा हो तो मैंने उसे कहा कि तुम कुछ तो पढ़ नहीं गए हो तुम जा के अच्छी खेती करो उसमें ज्यादा लाब मिलेगा तुम और उसन आप अगर engineering में आए हैं तो आपके लिए ये जरूरी है कि आप खुश हों कि हां मुझे खुशी है कि मैं engineering कर रहा हूं मुझे खुशी है कि मैं इस ब्रांच में engineering कर रहा हूं ऐसी बात मैं teachers के लिए भी कह सकता हूं कि teacher अगर अपने profession से खुश है तो ही फायदा है अगली स्लाइट, if you want happiness for an hour, take a nap, अगर आप एक घंटे की का आराम चाहते हैं, खुशी चाहते हैं, तो एक जब्की ले ले, अगली स्लाइट, if you want happiness for a day, go for a picnic, अगर पूरे दिन के लिए आप चाहते हैं, ये सागर शिवहरे has raised hand, सागर प्लीज, बताइए क्या बात है, अगर आप एक दिन के लिए खुशी चाहते हैं, पिकनिक में चले जाएगे, एक दिन भर में आपको खुशी मिल जाएगी, अगली स्लाइट, अगर आपको एक हफ़ते के लिए खुशी चाहिए, गोफ़ारे वेकेशन, घुमाईए कुछ दिन, किसी जगे, खुश हो जाएगे आप, अगली स्लाइट, और अगर आप एक महीने के लिए खुशी चाहते हैं, तो शादी कर लीजिए, क्यों, उसके बाद खुशी नहीं है, उसके बाद फिर लोन, तेल, हल्दी, ये सब जगड़े शुरू हो जाएगे, अगर आप एक महीने के लिए खुशी चाहते हैं, शादी कर लीजिए, एक महीने खुश रहेंगे, उसके बाद सिर्फ चिंताओं का पहार टूट पड़ेगा आपके दिमादे, अगली स्लाइट, and if you want happiness for a year, inherit wealth, किसी ने आपको कुछ धन दॉलर दे दिया, आप खुश हो गए, इसके बाद फिर कोट के चक्कर लगना शुरू हो जाएगे, सब खतम हो जाएगे, बट, if you want happiness for your whole life, next slide, कुछ भी काम हो, if you want happiness for a lifetime, learn to love what you do, अगर आप जिन्दगी भर की खुशी चाहते हैं, तो जिस काम को आप कर रहे हैं, उसको प्रणा सिखिए, अगर उस काम से आपको प्यार होगा, तो आप जिन्दगी पर खुश रहेगे, अगर आपको कुछ पूछना है, तो मैं मुझे बड़ी खुशी होगी, और मैं बड़ी खुशी खुशी आप जिन्दगी तरशनों का जवाब तो, अगर जेट बॉक्स में कुछ, हैं तर एक निटंड़ देखता हूं न एक मिटंट, हुछ हर्षित हर्षित ने ये सब्सक्राइब पूछने चाहिए था कि सब्सक्राइब जो इलेक्ट्रोनिक्स का हिए लाग फिस थीज़ के बारे में है अच्छा मैं बतातों इंस्ट्रुमेंटुर्शन का मतलब होता है जैसे में बहुत सारी प्रोसेस चलते हैं कई प्रोसेस में कुछ टेंपरिचर मेंजर करना पड़ता है, temperature को control करना पड़ता है, कहीं आप pressure को control में रखना पड़ता है, कहीं flow, कोई liquid flow हो रहा है, तो उसकी flow rate को control करना पड़ता है, कहीं ये क्या करता है, कोई liquid है, उसकी conductivity कैसी है, उसकी density कैसी है, उसका pH कितना है, ये सब निकालना पड़ता है, ये सब धरते रहना तो इनको करने के लिए जो electronic gadgets का इस्तिमाल करते हैं उन्हें instruments करते हैं और इस पढ़ाई को हम instrumentation करते हैं यह इसकी study को हम instrumentation करते हैं तो जो भी हम जैसे अगर ना लीजिए temperature control करना plastic industry है plastic industry में plastic को पहले गलाना होगा melt करना होगा so melting molten plastic का temperature maintain करना पड़ता है बहुत जादा अगर temperature बढ़ा देंगे तो प्लास्टिक जल जाएगा तो खराब हो जाएगा बहुत कम temperature होगा तो melt नहीं हो पाएगा इसलिए एक particular rain में temperature को maintain करना पड़ता है मेंटेन करने के लिए जिन instruments का इस्थिमाल करते हैं controller वगेरा और temperature sensor वगेरा उसे हम instrument करते हैं इसमें instruments को develop करनी के बारे में सीखते हैं मिल्कुल इसमें को develop करना सीखते हैं कितने तरह के sensing होती है कितने तरह की sensing होती है let's just say temperature sensing temperature sensing के लिए एक तरह का instrument होता है उसे हम हम कह सकते है sensor temperature sensor temperature sensing में और अगर माली movement sense कर रहे हम तो movement का sensor होता है and there are also they are also called these sensors or they can you can call it तो ये जो चीजे है temperature measure करना pH measure कर रहे है आप किसी liquid का pH maintain रखना है हमको तो pH को sense कर रहे है तो temperature है pressure है इसी तरह से जो लोग medical electronics में है वो medical instrumentation भी है blood pressure measure करना patient का temperature measure करना temperature की सांस कितने rate से चल रही है वो measure करना और अभी आप लोगोंने कोरोना पिरेड में एक बहुत अची चीज तो संजी होगी pulse oximeter पारे में जाना होगा तो what is pulse oximeter की खून के अंदर कितना oxygen है oxygen की strength कितनी है वो पता लगाना है तो ये सर्थ आर रहल instrumentation okay and in instrumentation you will study about these things okay and before studying for studying about these things you have to also understand so many other things some basic electronics की जानकारी होनी चाहिए electrical engineering की basic electrical की जानकारी होनी चाहिए तो पहले आप वो सब पढ़ेंगे उसके बाद फिर आप instrumentation के बादे में पढ़ेंगे यस एनी अज़र कुस्चिन Heis reached Malvin or sorry about the industrial production engineering did on another industrial production engineering now apart from sensing the parameters which are happening in the industry there are certain machines which are making in this condition producing यह जो प्लास्टिक के पार्स बनते हैं या लुहे के ऐसे पार्स बनते हैं जिसमें कोई शेप हो तो इन सब को शेप में लाने लिए प्रेस की जड़ोत पड़ती है इसके अलावा आंपी में जानकारी इसके अलावा वह सब्सक्राइब के दो आती प्रेस आपको विदे प्रेस है रिपर एक तरह से इंड्स्री का मैनेंजमेंट इसके आपको अचाहिए अगया गया। एक तरह से इंडस्री का मैनेजमेंट ही है इंडस्री का मैनेजमेंट ही है इंडस्री का प्रोडक्शन का मैनेजमेंट है इंडस्री के बहुत तरह के मैनेजमेंट है commercial condition with a commercial department with energy commercially manage the general administration with administrative job that is also a management production management is different even inventory control is another type of management how to control the inventory that is also comes in the production management may share the loop course में होगा आपकी टीचर्स ज्यादा आची तरह बता पाएंगे प्रोडक्शन में ये इन्वेंट्री कंट्रोल भी आ जाता है मतलब कितना कॉंप कितना सामान रखना है अगर बहुत ज्यादा सामान रख देंगे तो आपने का खर्चा ज्यादा हो जाएगा अब इतना सामान कि जतना हर लोज की प्रोडक्शन के लिए काफी है तो इस तरह से उसको कंट्रोल करना उसको मैनेज करना ये भी सिखाए जाता है इसका स्कोप कभी खतम ही नहीं होते है क्या कारण है कि मेकनिकल इंजिनियर कोई भी आपड़ियर इंडस्ट्री खोलेगा अगर एक की इंडस्ट्री भी खुल रही है तो मैकनिकल इंजिनियर्टी ज़्रु तो हर इंडस्ट्री के लिए इसलिए Mechanical Engineer की बहुत ज़रूरत होती है और इसलिए Mechanical Engineer की Demand कभी खत्म नहीं होगी, हाँ, यह हो सकता है कि उनको उनकी Value बहुत ज़ादा नहीं उठेगी जैसे आजकल IT के लोगों की Value बहुत ज़ादा है, उतनी Value नहीं होगी, लेकिन फिर भी दिमांड खतर नहीं होगी, मेकैनिकल इंजिनियर बेकार बहुत कम लोग होते हैं. तैंक यू से इंजिनियरिंग के बारे में फुड़ा बता दिए। बारे मेडिकल इंजिनियरिंग इस अन्यू ब्रांच अफ इंजिनियरिंग अधो इस तार्टेड लॉग अगो इन इन अर्ली सेवन्टी इस में जब येस इस में पढ़ाता था, एक छोटा सा पंदरा दिन का वर्क्शॉप हुआ, जिसमें मेडिकल कॉलेज के टीचर्स ने भी लेक्चर दिया, उसके बड़े-बड़े नाम, आयाइटी वगरे के प्रोफेसर्स ने आके लेक्चर दिया, उस समय हम लोगों को पता चला कि ये एक इंजिनियरिंग का एक प्रांच है, इसमें तो तरह की चीज़ होती है, एक तो ये कि आप उन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में जाने, जिनके मदद से डॉक्टर डाइगनोज करते हैं, एक ये चीज़ है, और दूसरे ब्रांच, दूसरा जो एरिया है, उसमें आई डू नाट नो कि हमारे बायो कोड़ी के ओपर रिसर्च करें, मुझे मालू है, आई आए टी ये खड़कपूर के नहीं, रूड़की के प्रोफिसर थे, उन्होंने इनसान की आँखों के ओपर उसका मैथेमेटिकल मॉडल बनाया था, और आँखे किस तरह से काम करती हैं, उसके ओपर पुरा उनका रिस प्रोफिसर ने ब्लड फ्लो के ओपर मॉडल बना के उसका रिसर्च किया था, उसके ओपर रिसर्च किया, तो इनका सोग तो यह है, या तो आप रिसर्च में जाए तो आपके पास बहुत सारे, you can, maybe you will be able to find out something new, which is not, which was not known to the people, आज तक किसी ने स्वाद टेस्ट करने का पर, और बाकी जो instrument, जो instrumentation पढ़ाया जाता है, biomedical, उसमें तो बहुत scope है, क्योंकि इतने सारे hospital खुल गए है, hospital में इतने सारे equipment आ गए है, इन equipment को maintain करना, इनको समालना, इन बहुत महंगे-महंगे equipment है, एक equipment अगर खराब हो गया, करीब एक करोर रुपे का equipment खराब हो गया, त सर, electrical branch का क्या scope है, अगे, electrical branch में यही बता रहा हूँ, कि जैसे mechanical, हर branch में, अगर आप, field work करना चाहेंगे, तो हर ब्रांच में scope है, आजकल, civil में भी बहुत अच्छा scope होने लगा, electrical में भी, again, in every factory, there is electrical connection, so, electrical engineering में mostly, वैसे research, वोगेर के उपर, मतलब, I am not talking of research, development के उपर उतना काम, उतना scope नहीं है, लेकिन, as a maintenance engineer, for maintenance of the electrical system, which is in your factory, बहुत लोगों की जबत परती है, electrical के साथ coding की जा सकती है, न, जैसे पियर्स, अच्छे हों तो, coding अपने जा सकते हैं, electrical के साथ, क्याती है, coding, coding, yes sir, वो तो आप किसी के साथ भी जा सकते हैं सा, कुछ नहीं है, इसमें जैसे बाकी ब्रांचे में थोड़ा कम बिठाते हैं किसी में यह रहते है, electrical को मतलब रख लेते हैं बिठा लेते हैं, ऐसा, इनाईटी में भी होता है, मतलब मैंने सुना है, तो इसलिए मैंने तो coding कर लो तो साथ में थोड़ा scope रहता है न, electrical में यह बोलना हो, हाँ, ठीक है, वो रख सकते हैं, सर, instrumentation engineering में, R&D में क्या scope है, सर, मतलब R&D में कुछ हो सकते हैं, instrumentation engineering से, R&D में, जाना चाहिए, there is lot of scope, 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 अगर आप को बहुत जाता है, वो मैं मानता हूँ, लेकिन हमारे प्रज्ण में की यह एक नया वो निकाला न, making India, तो making India में लोगों को बहुत मदद मिल रही है, और हमारे college में भी एक incubation forum खोल लिया गया है, अगर आप कोई start-up show करना चाहते हैं, या कुछ R&D करना चाहते हैं, आप यहां के incubation forum के संपर्क में आये, वहां आपको हर तरह की मदद मिलेगी, अगर आप R&D, आप student रहते हुए भी R&D करना चाहते हैं, आपके दिमागे कोई बास आई और आप चाहते हैं कि उसके ओपर कुछ experiment करके किया जाए, तो आप कर सकेंगे, इसलिए आवश्चिक है, क्योंकि instrumentation में काफी सारे equipment हम अभी भी बाहर से import कर रहे हैं, हम क्यों ना हिंदु समय मला है, तो इसलिए बहुत scope है R&D का instrumentation. सर जैसे electrical में रहते हुए, जैसे coding मगरा सीख लेते हैं, तो सर ऐसा भी तो होता है कि मुझे मालूम नहीं है, इसके बारे में, कि क्यों नहीं बैठने देती, मतलब बैसे तो software company हर ब्रांच के लोगों को ले लेती है, हर ब्रांच के लोगों को मैंने देखा software में जाते हुए, और electrical के लोगों में तो mathematical capability ज्यादा होती है, क्योंकि electrical में काफी mathematics involved है, इनको तो लेने में कोई problem नहीं होना आप किस तरह का बुल लांच करना चाहता हुए, परलल। कुछ basic skills के communication skills जो हमें आगे help करें, इस तरह की कोई और skills जो हम सीख सकते हैं इसके साथ हैं? जो communication skills के लिए आपने पूछा है, उसके लिए आप फस्टेर जो हमारी डॉक्टर सारी का तीवारी मेडम, उनसे contact करके, क्योंकि she is also teaching communication skills और वो special उसकी क्लासे भी चलाते हैं, so do not worry. जो और सकते हैं, so if anybody wants, we can ask me question on WhatsApp, I will be very pleased to answer. Okay? जी सिर, जी सिर, जी सर, जी सरी, अस्वेशन लिए जाओ, जी अजी सरी, जी सरी का ठीजर रहा हूं? and also the drawing so that will be very useful yes sir thank you sir hello sir sir अगर मुझे रिसर्च में जाना हो तो क्या मुझे उसके लिए PhD करना ज़री होगा ऐसा जबरूरी नहीं है आप रिसर्च में जाते वे PhD कर सकते हैं रिसर्च करते वे PhD कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं अगर आपने रिसर्च करते वे कुछ ऐसी चीज निकाल ली जो कि बंकी है और किसी ने और ने इस पर काम नहीं किया है you will automatically get your PhD on it a student can do research even in the first year right front start you can start your research right from first year no problem sir electrical or mechanical में early age में क्या ज्यादा इसकोब रहता है कि इस प्रांच में ज्यादा इसकोब रहता है early age में early age मतला है शुरू-शुरू में हां मतलब शुरुआत में जो ज्यादा ग्रो हो जाता है अब देखिए मतलब एक बात तो है कि you don't expect very big salary लेकिन fairly good salary में electrical और mechanical के लोगों को अच्छी जॉब मिल जाए अभी भी sir one question कि जो electronics and communication engineering क्या उससे space sector में जा सकते है सर यह आपको देखना पड़ेगा कि आप आगे जाके कि इस में specialization कर रहे हैं आप पहले पढ़ लिए electronics आप उसके बाद उसके अंदर आप कोशिश कर सकते space sector में जाने के लिए आपको मतलब इंचे जो वो निकलते हैं वांस निकलते हैं उसमें आपको अप्लाई करना पड़ेगा and you should be successful in getting sir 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 yes sir sir non-tech jobs kongos offer up it that is sir non-tech jobs के लिए कैसा अप्लाय करके नॉन टेक अब को सुना ही निए आप दंग से हैं इसमतर नॉन टेक जोब्स यह तो आपको आपके अपने फस्टे के हिरा व्ट डिपार्टमेंस एक बार पूस लीजे इसके बारे मुझे इतनी जान करी नहीं है अगर मैं जरूर आपको आंसर दूंगा अगर मैं मुझे उसका आंसर नहीं मालूम तो मैं बाता नहाए का आपको आंसर तो मैं एपके अपको आंसर दूंगा ऑनिवाद्ध धनी एवढ तो के लुड बातार दूमा तो के अगर थूर रूर थूर तो के तो Okay, so now we have Dr. Reji Mathai with us. Ashwin, sir? Yes, sir. Sir has joined, so please introduce him. Yeah, yeah, just a minute, sir. So can I start the introduction, sir? Yes, please, please. Okay. So dear students, our next speaker is Dr. Reji Mathai. He is director at ARAI Pune. He has vast experience of more than 28 years in the field of alternative fuels, emission studies, and ambient air quality. He has done his B.Tech in Mechanical Engineering with distinction from SGS ITS Indore, M.Tech from IT BHU, and Ph.D. from IIT Delhi. He is the chairman of Automotive Industry Standards Committee, which is responsible for preparation and approval of automotive standards. He has been a part of Auto-Fuel Vision and Policy 2025 Committee for drafting the policy. He is a member of various committees of government and bodies like BIS and CPCB, etc., where he articulates view of mobility concerns in these forums to facilitate future roadmap. He has published more than 50 research papers in national and international forums. He has two patents to his credit. He is a life member of Tribology Society of India, GB member of SAE Western India Section, and Secretary of CMAC India. So, with this, I will end the short introduction of our next speaker, and I invite, sir, to please deliver the lecture. Good morning, students, Mr. Apul Gwag, and the team that has arranged this interaction. Good morning, sir. Indeed, it's a privilege to interact with the fresh joinies of this batch in the JS ITS. Sir, if you can also use Hindi in your presentation, it will be better for some students, it is required. I will try my best, sir. Thank you, sir. Yeah, but they can keep asking, if there is clarity at that point, they can keep asking that. Yes, sir. The last instance, when I was hearing the interaction with the previous speaker, I think that my speech, I will be reducing to much more lower level, trying to just give you a basic support on the energy scenario. I have been hearing to your questions, and I think it will be very interesting to address some of your concerns as you are stepping into a new career, new path. और इसमें आपके सामने जु अभी बहुत सारे अप्रेहेंशन से, many doubts that you are having, how, what will the future life for me, what steps I have to take, what preparations I have to do. These are a part of growing up, and I think you will take it in your stride, and you have joined one of the best institutes in the country, which provides a very diverse knowledge for you, and diverse abilities that you can cultivate over there, and I think you should utilize it fully. और आने वाला ताम आप सबके लिए चलंजिंगा जरूर, but you will be able to overcome them, because the preparedness will be like that. So I will be just touching, trying to give you a talk, a brief talk, means I had a lot of plans, but I have to first stop at 12 o'clock sharp, because I have another meeting. So I will give you a 15-20 minutes talk on the energy scenario, what is the energy scenario, and how it is evolving, particularly for the transport sector. And then, along with it, I will try to see how various streams of engineering can be associated with it. हresemittel बहुत शचित कि भज है लगattी करी मत्फृं कैणा है कैलोग, जय है कैलोग केनल, कैण लेट्रि और लुटॉ इंगे क ceux भानना भी है जब लग में दोदिवारै कि तो अकी कि ठुट इपो फि or पौतर भी में अजा है अजम् Alma सीने में च्रीन टब करेंग I hope my screen is visible yes sir so let me just take you and I will try to be as simple as possible and as clear as possible I did my B from SGS ITS in 1989 so way back I think many of you might not have been born at that time also so it was a great journey there five years it was a five year course at that time for us and then I went for my MDEC for BHU at that time it was Institute of Technology today it is IIT after that I joined Indian Oil R&D Center spent that 28 years in study of various energy and different applications and now I have taken over as a director of AR-AI now AR-AI is a certifying and regulatory body for the automotive industry means joh bhi gaadiyaan bante hai unka yaha pe testing and certification hota hai as per a regulatory mechanism not only that they call it one in-service compliance also means agar aap gaadi bana ke abhi to BS6 ke jitne gaadiyaan bante hai after a periodic one year or 15,000 kilometers they are taken again some of them and tested whether they are meeting the requirements which they were supposed to meet so it's a very robust mechanism in India for the vehicle industry and we play a very significant role in that or isme to vehicle me there are multiple areas in that now electronics is going to be a major area in that approximately 60% of the vehicle controls and all are going to be electronics otherwise mechanical is the key thing in the powertrain means uska jo power crankshaft engine and all that still is there safety plays a very key role aur uske karan adaz bolke jo adaptive driver assist systems yeh future mein ane wala jismeh road ke related regulatory aspects we baatku chayenge ki road ke jo directions hai sensors hai usko you can capture and then accordingly the autonomous vehicle can travel such things will also come into play in the coming days so there are various things that we do very diverse activities agar aap lomko ismeh interested hai to in the future we can have further interactions on it and currently we are also supporting startups kiyonki jo startups automotive sector me jinko interested hai we are enabling them to understand what are the ways they can work on what are the fields they can work on and the regulatory mechanisms are met along with them automotive industry ke baare me thoda sa major meh ye dhena chata haun kiyonki this is one of the major industries in the country almost 7% of india's gdp comes through the automotive industry means so you can understand it's one of the major chunk uh this industry plays a major role uh we are world's number one manufacturers of two-wheelers three-wheelers and tractor so india is the number one manufacturing in all these areas almost 37 million chaar karod ke aspa's log ismeh directly or indirectly employed hai and that is why it is a very good employment uh source also this automotive sector and we are the second largest bus manufacturers third largest truck manner fourth largest car manufacturer so this has enabled local manufacturing to grow and this india ka atma nirubartha ke baare me aaj kalam jitna baat karte hai so this regulatory mechanism will continue to be there and in the coming days you will see more of this happening the government has recently announced various incentive schemes where local manufacturing can be further intensified so so anewala time mein ye jobs ka increase and activity increase which still go on and you will have a better prospects as you come out as engineers so iska challenges you have to have a lot of options you have to have a lot of options energy is the one that drives this vehicle and i will just touch up on this because this is one area i want to speak on क्योंकि आजकल बहुत alternatives के बारे में हम बोल रहे हैं या e-mobility के बारे में बोल रहे हैं and how they are going to coexist with the fossil fuels that is the gasoline and diesel उसके साथ किस तरीके से साथ चलेंगे यह सब मिलके this is one of things that I will be speaking on whenever we come to study जैसे आप अभी पढने जा रहे हैं या पढ़ाई करते हैं अमेशा एक बड़ा picture कि मैं किस चीज के लिए पढ़ रहा हूं क्यों पढ़ रहा हूं यह चीज का clarity आना बहुत जरूरी रहाता है नहीं तो एक चीज पढ़ाया है उसको हम सिधा पढ़ लिए उस exam में दिए हम number लाना जरूरी तो है क्योंकि the marks are very important to us but the knowledge the overall knowledge of that subject adds lot of value in your life तो किस तरिके से जो developmental drivers means किस तरिके से automotive sector या energy sector develop what are the things they are looking at when they look ahead so there are few things that are almost guiding factors like the ambient air quality हम जहां पर रहते हैं the environmental air it needs to improve and this will continue to be the focus of all developments आप देखेंगे the underlying principle of development the question is always asked how it is going to impact the environment आपको मालूम हुगा जब भी कोई नया प्रोजेक्ट होता है there is an environmental clearance to be taken this is why because how it is going to impact the environment is very important and this will continue to play a prime role इसके साथ-साथ the legislations will be there the emission legislation से या फ्यल एकनोमी के जो नॉम्स आने वाले हैं आरे हैं this will continue to be there vehicle manufacturers they look into the durability and pricing and the customer satisfaction की एक गाड़ी बनाना ऐसनिक में एक रिसर्च किया it shows me some benefits suddenly I don't want to implement it I will see how it is impacting the other components there will be detailed studies being done and then only that component comes into use so this is one area that will be there and in coming days the total net zero emission इसके उपर भी काफी discussions होंगे and this will be one focus area as of now पोलस आटो फ्यल पॉलिसी के बारे में बताऊँगे क्योंकि किस तरीके सी वाल वाद फ्यल पॉलिसी 2000 तक इंडिया में there was no guidelines on what fuel and all that so the emissions were very rampant अगर आपको याद आपके time मतलब it will be difficult for you to but you can do some studies or see that how was ambient air quality at that time so Delhi में सब फॉग इतना राता था it used to be so much haze and then the Supreme Court came heavily on it and the CNG was introduced but along with that the government put into place the National Autofuel Policy in 2003 and there was various deliberations done अच्छा उस सब डिलिरेशन को उनोने एक चीज़ सामने बहुत क्लिरली रखा हिये था कि they didn't define a technology they didn't say that आप इसको इसको बंद कर दूनोने बोले नहीं you meet this criteria on the emissions आप अपने emissions को लो कीजिये कैसे करना आप सोचिये so it doesn't matter whether you use diesel or whether you use gasoline but bring down the emissions to a certain limit and then because it was technology agnostic बहुत सारे नयने methods were deployed in the vehicles the after treatment devices came in MPFI engines came in CRDI engines came in so this technology started bringing down the emissions and this roadmap was revised for a long term उसके साथ साथ क्योंगी बिकास just addressing the vehicle pollution itself was not sufficient they suggested various other methods also in it क्योंकी as I mentioned there is always a holistic look आपको सारा picture रेखना पड़ता आप एक नही की मैनी एकी चीछसे में पूराप करूंगा नही so they looked into various other aspects like you need inspect these vehicles on a regular basis so inspection and maintenance centers were needed they were wanting to ensure that the fuels that were delivered are not going to be adulterate उसके लिए भी steps लेने लेगे so various activities were also done some were implemented immediately some have taken time some are under progress just say अभी inspection and maintenance centers ये अभी बहुत सारे लग रहा है अभी country में now it has taken off and each state at least has 7 to 8 some states have gone in a bigger way like 15 to 20 with all districts may be covered so that the end of life vehicle का देखा जाएगा की vehicle का सरिफ काई लोग बोते ना मेरा गाडी तो बहुत कम चलता then why I should condemn it why it should be condemned so these centers will enable that whether a vehicle should be continued or not condemned so these activities are also going on in a big way इसके साथ इन्होने ये भी बोला की the methods that we are doing how are they impacting the ambient air quality are they really affecting और ऐसी हम इतना effort कर रहा है पैसा लगा रहा है ने ने फ्यूल ला रहा है ने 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 टेक्नोलोजी ला रहा है तो इसको लिए एक source apportionment study ministry of environment ने किया था now this study ambient air quality का लेके इन्होने एके components को अनलाई किया and then they started apportioning it ये चीच किसमे सिया this can be done by analyzing the emissions that are coming from the fuel coming from our other sources and it was really surprising to see transport contribution was to the ambient air quality was not much in many places road dust garbage burning other industries all these things are contributing much more so ESF बेके government has taken systematic steps so that they can ensure जो स्टेप्स अम्लेरे उसका एक्टिव सलुशन समे मिले so road payments के लिए वेकलायन inspection and maintenance retrofitment or retirement garage certification so this was some of the recommendations they put into place so that whatever steps were taken are giving effective returns in these times the emission regulations अगर जिन्हों ने जो जो फोलो करते हैं अगर आप लों के पास गाडियां सब है तो इमिशन सर्टिफिकेट आपको क्या मिलते हैं उसमें थ्यान दिया किजिए कि उसमें CO और HC level पहले कितने थे अभी कितने हैं so there has been you can see a significant different reductions in the emission regulations in the coming these times अभी कुर्टली हम BS6 norms में हैं which has been implemented from 2020 and this is pan-India basis now there is no two norms only one norm in the total case और अभी कुई आप नया गाड़ी ले रहें particularly cars and all you will also get a certificate saying that आपका गाड़ी कितना किलोमेटर पर लिटर देता है तरके this is called the cafe norms corporate average fuel economy इसके लिए भी अभी एक norms बन गया and this is being tightened world over के साथ हम भी देरे देरे उसको एक लिटर पेट्रोल से हमें जादा चलना चाहिए तो CO2 emissions हमारा कम होना चाहिए CO2 is a greenhouse gas emission and we really want it to be reduced significantly the current limit is around 129 the future जो हम देख रहे है it is we are looking at around 113 by 2023 these dates will go little ahead थोड़ा सा अभी 22 लिखा है लिकिन इस तक जाने का चांसर साहिए so this is how the emission norms are evolving and this also is developed enabling the development of new technologies to be put into place one more slide two more few more things I will say and then I will speak about the EV quickly and then I will close the other areas that is looking is the renewables because everybody wants cells of India around five years back when Honorable Prime Minister took over we wanted that our import dependency currently हमकरीकरीपसी 80% crude import करते है हमारे for fuel requirement के लिए so with the growth it will continue to be maintained around 80% or it will decrease he wanted 10% reduction in the crude imports in the five years so there's a huge thrust now given to the renewable fuels renewable fuels मतला के से इतनोल हो गया biofuels हो गया biodiesel हो गया even compressed biogas जो वेस्ट से बनाते हैं उससे हो गया so you can see that एक एक ट्रांस्पोर्ट से लिए there are multiple sectors linked to it it is not only mechanical alone there is an agricultural inputs coming in from the agricultural side एक एक चीजों से जो fuel बनाने का जो प्रोसर से the chemistry and the chemical thing starts coming in उसके लिए जो materials उसका metallurgical parts start coming in it's a huge huge sector such that almost all facets of engineering are playing a key role in this development if you see an automotive consulting group like TCS and all they have multiple type of people it's not like certain mechanical they want experts in various areas they want chemistry people chemical engineers they want even people with metallurgy background who understands materials so because new new materials have to come light weighting has to come in battery technology is coming in a big way so there is a huge thrust on the renewables and this is going to play a key role in the coming days I will not touch too much on to the alternatives and all because I think I will touch on what I will say is on to the EV sector because I want to speak on that but before that I will just say key to rules and regulations which are called as gazette notifications these are brought out for each of the fuel when they have to be introduced so this is a systematic process again different stakeholders are discussing this not only the vehicle manufacturer fuel companies government mechanisms everybody to come together discuss on it and then they decide that how the fuel has to be notified what time it has to be introduced and then the fuel marketing starts coming into play so there are various gazette notifications on that and this also is a process that we continue to do this I will not touch upon again the alternative fuel choices in India because I think we have a lot of actions going on in that particularly let me just speak about the CNG and the LNG because this is another area kuch company ho ne recently announced kia tha aapne suna bhi ho ga ki wo diesel pe ap kaam nai kareenge but CNG yaa iske oopar jada thrust dhenge why because government announced in the last few rounds government bidding do you want to put up CNG station or pipe natural gas logon ko supply karna kaiyong ko gharo me abhi some people you may be getting the pipe natural gas in their houses you may not be using LPG so iske liye government has made various rounds of announcement and after the 10th round the PNGRB is a petroleum natural gas regulatory board they do the announcement for auctioning karta hai sites ke liye now around 232 geographical areas spread over 407 districts in 28 states have been covered for providing pipe natural gas so aane wale dhoti in saalow mein we will have approximately 53% of India's area and 70% of its population being covered by natural gas availability so this will play a key role in having vehicles that are powered by CNG or PNG so this is going to be a major thrust in the coming days and aap iske upar bhi kaaphi sare studies aur ye dekhne waale hai iske jo regulatory requirements hai these are in place various regulations are there available for it ki inke consumer kya hai kin applications pe hai what are its pros and cons everything is being studied as of now in this case hydrogen ke baare me I just want to quickly say one thing is hydrogen is another area of fuel that the government is keenly looking on recently eek CNG ke saath isko blend karke eek study kiya ara hydrogen CNG ka ki socha tha ki jab tak hydrogen naa hai till then what about let us try hydrogen CNG and there has been some efficiency improvement and all so government is looking into that aspect also ee isko kiya blend karke aur fuel hum de sakte hai ke ni karke hydrogen is notified madhla as a fuel and yeh dor terikese isko use kar sakte hai directly in IC engines as IC engine fuel ya as fuel cell vehicles so iske upar bhi now there are a lot of studies happening because when you say net zero emissions they want the carbon to be zero so a pure hydrogen fuel will always provide that so there is an interest and the thrust given by the government on this area I will now cover the quickly on to the ethanol ka to aapnei mene bula tha ki uska 20% ethanol ka introduction paile isko 2030 ke li plan tha now government has launched it for 2025 so you will be seeing 20% of ethanol being achieved blending in gasoline being done from 2025 onwards iske ni jo ecosystem hai they are developing that ecosystem on a continuous basis ek chih jamei dhyan deena hai whenever we think about the fuels the overall the life cycle analysis of the greenhouse gas what does that mean is abhi kaii manager entry kiya ek jane poochala the research ma kar sakta honki ni research see research is an area of your passion and of your interest so once you develop that you can always pursue it and uske liye aapko phd join karna ek achcha chich ra tha kyungi you get an award of doctorate degree also after that but it is not a mandatory thing if you have a passion you can continue with this this study was published by iac bangalore ismei kya dhikhaya kya hai ki ek her countries unka renewables kitna hai unke power generation mein jaysse aap aaj india agar hundred units generate karta hai total usmei coal se kitna generate hoota hai usse genset se kitna generate hoota hai or renewable ya solar wind isse kitna generate hoota hai us basis pe agar aap ev mein jate ho electric vehicles mein jate ho because you are sourcing the power from the fossil fuels and all so accordingly your greenhouse gas emissions due to the ev because ev mein aap bolo hai ki mei toh amare insme toh kuchhe evit hoota hai nahi hai but it indirectly takes the power from the main source that's why the total life cycle analysis is an important aspect in the when you look into any vehicle technology so this black dots are india ke lii jo study kya rao honi yee 2015-16 ka study hai so this data may be little old but not updated toh study me yeh dekha gya ki evs jab india ka calculate karte hai hai toh uska ghg emissions are very high because india ka joh power generation is highly dependent on coal as and when that will be reduced the overall life cycle assessment of greenhouse gases co2 emissions will reduce significantly so joh countries mei renewables ka stake baut high hai jayse europe ka hai yaa europe mein kai sare countries denmark and all those things netherlands many countries are there which are very focused on their renewable usage so unka kaafi low hai and they can push for the evs because it gives them lot of benefit so currently india ka situation dekhtha hai toh hum cng ke saath joh hybrid vehicles hai ya diesel ke saath joh hybrid vehicles hai which meets the emission regulations and all are much better in the ghg emission terms but ane wale time ko dekhtha hai government is now pushing for the electric vehicles because they can always address the power generation part much easier rather than the vehicle part because vehicle part ke lii hamei kaafi infrastructure ki jodha partha and it is spread over the country so this is another area we want to look into it lastly just quickly on to the ev we see very few ev vehicles as of now and it is slowly growing there are very great players in the ev sector and everybody particularly in the two wheeler sector lot of startups are coming and big big announcements and because it adds to the your contribution and your support to the greenhouse gas emissions plus the cost of the fossil fuels have been rising very highly and so this gives you an alternative we will see significant growth in the ev population and this is what this graph shows about it government initiatives I just want to say that a little bit they have fame scheme faster adoption and manufacturing of electric and hybrid vehicles in India is incentivized if you set up government will incentivize certain parts so that they want that import means people will import the parts and assemble it and sell it government doesn't want it to be doing so it has fame scheme done and it has advanced battery because battery also has lithium and lithium India is short of it so the manufacturing part over here and trying for alternative chemistries over here is another area government is trying to push for in this area so state governments also have given two wheelers and all they know that its actual cost is somewhere around one lakh forty forty five thousand but there is forty forty five thousand that discount that is why they get it at one lakh rupees for buses and all it is up to fifty lakhs ka un ke upar discounts available hai so these models are being put into place and government is continuously adding new schemes so that the best solutions are provided in the market for you all one of the challenges are being set is on the public charging infrastructure we have a chargers but this also is going to come in a big way the charging technologies are going to be put into place there will be apps available where you can charge just scan and charge your vehicle and take it along with you and pay from the online methods and all that so this is also coming up in a big way and in the coming days you can see lot of happenings in this site there are internships programs also being now conducted uh i think in december there will be a 15 days program for those of you who are having holidays i'm not sure now how is the academic session going to work out because it has started so late but other avenues so you can we will i will keep informing the concerned over at gsits so that some of you can apply and we will screen it and take few of you for the internship programs also okay that's all from my side and i think another 15 minutes i can interact with you all and then uh we can uh have the time of interaction okay okay sir thank you uh so now you can ask freely the questions and at the time of closure i have to start an ev startup so uh can i accept funding from the government okay i suggest funding is available but the thing is what do you want to do you should have a clear plan okay so there will have to be a plan with you and you will have to have some work already done or are doing some stakeholders should be along with you you need to have something to have so there are so many teams coming each day so we go through that and we provide them the inputs but they have to do some things and come okay okay hello sir yes so i'm going to ask you ar ai basically we do research on the automotive components automotive industry we have the engine side we have the engine side complete development for the job engine design vibration analysis there is a simulation group that studies on the combustion thing there's a safety group that looks into the crash and all those aspects so there are it's a multiple areas electronics is autonomous vehicle and all that so there's a diverse areas in that so there's a diverse areas in that so you have a long time three years time enjoy your studies time focus on the areas as i mentioned through holistic area through holistic so just number ke alawa is application of the develop your core area of interest a board important because you any stream you are in there will be multiple things taught to you so you will have to up with decide car now working meri's my interest care for example for example in my case when i was in mechanical i was very much interested in heat power engineering thermal engineering the efficiencies so this was all my area that i liked so you have to look at any area that i have to look at any area that i have to look at and have some passion for it and continue it and i think you will be able to grow much ahead in that okay thank you sir sir i was aware of the time that the mechanical engineer has such a requirement that's what i was listening to the previous speaker also addressing this कि anybody can go into infosys and all that they don't see that we have computer science में किया हो इपोई जो रही निए electronics mechanical सबको लो लेते हैं ट्रें करते हैं लेते हैं now similarly as you grow up the mechanical engineering field में आप देखेंगे there will be always a linkage with that to the other streams happening यह आपको भी थोड़ा बहुत इंटरस आपके ताम में और I think आने वाले ताम में यहां का भी जो courses that will slowly be restructured you may get electives where both the mechanical and the some of the electrical components are being taught to you you will have options to address that so and mechanical is such a stream which will continue to get you the avenues हाँ यह जैसे बोलते हैं कि एक्दम सबसे एक्दम कितना उनको दूसरों को मिलता हुतना आपको शार मिलेना इनिशली and the pay scale may not be high at the start I am a mechanical engineer and I have gone through this journey at that time also computers were in high demand as a need a few time mechanical about demand the name as a need a stand for our view is any but each engineering has got its challenges and its demand also I was a nice sir a computer may come out of the subcommand janocari any water or any any college as my computer's not coming out of the company yeah a specific auto mobile sector may a cat about hair engineer see mechanical engineer it will always be there please understand manufacturing is not going to stop whether it is an EV motor banana be a to a mechanical engineer is required for setting up the machinery and all that so the mechanical part of that the manufacturing sector will always be there are there startups in India regarding autonomous yes there are quite a few startups in that coffee sorry and there are many more coming up in this area research studies being done at triple IT Hyderabad if you want to look into their site you can give they are making a track for autonomous vehicles even the drones and all those things not only road volume for children even drones aerial is Kelly B or we they are currently are associated with that work over there yes sir who can apply for the energy on ethanol as permanent alternative for long time no question the egg to who can apply for the internships I think a pala a kabhi khula thar kuch time ke liye it was opened by IIT Madras was coordinated coordinating it so there was a huge application flow 5000 applications are getting those missing one which are be fancy so cool yeah but this next one I will ensure that it is circulated to GSITS also so that people can get knowledge about it and everybody can apply but the screening will be little tough as you know there are very few seats available in that from each colleges to to be taken so it will have to go through that second question the ethanol paper ethanol ka kya puch ready up sir ethanol as permanent alternative for long-term use for fuel it will be it is a permanent alternative mother baby 10% blend or a continuous up 20% kareng a government usko flexuel ke naam tabi bought push diya jara so there are some ecosystem still to be developed kyunki uska joe kya bulte hai aap joe kit hai how it senses kitna percent ethanol hai aapke this gasoline me kyunki what happens is the flexuel needs to sense how much is the fuel ethanol component in your tank and accordingly it changes the timing and all that so the other time ke liye because you know ethanol has got a lower calorific value than gasoline to us ko jada fuel chaya patta hai all these things are being developed along with it we have a start-up ke liye us ke liya open bhi kiya hoa hai ki koi flexuel ke opa time karna chata hai so we are going to support them but they should have some ideas on it sir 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 jo screening hoti ya bu kis basis per roti konsi screening internship ke liye acha internship screenings are based on one is on your previous marks and all that and also i think there is one questionnaire in that i'm not very sure we will look into that or maybe there will be an interaction with you with that team towards a samajhne ke liye aapka kya interest hai aur aapkyo karna chaathe ho and all those things because it is a funded internship normally baut kam aisa diya jata hai so thomasa motivational funds diya jata hai and along with that there is a project also so all those things are there that's why there will be an interaction with the team who will take you for the internship to us ke baad hi ho final selection hoota hai uska okay sir okay sir civil branch kai innovations bhi kaafi aane waala particularly ya joh adaptive driver assist system jis ko boolta hai ya autonomous driving jis ko boolta hai ya autonomas driving jis ko boolta hai is mein joh infrastructure ke saat interaction karna padta hai this vehicle has to do interaction with the road related job infrastructure aap develop kar rahe ho so how well you can integrate that along with the road development work this is going to be a future area kyunki us mein joh sensors lagana what are the easiest way and the best way to incorporate it so that they are accessible to the vehicles in the ways and again on the construction of the material of the road of course it is may not be related to the automotive side but eek cheez jo abhi baut arra hai ye hai ki jo load carrying capacity a vehicle ka aap agar bahar ka countries or india mein dekhenge to india ka abhi bhi we are on to a slightly lower side on to the load carrying capacities why because our road infrastructure jo road ka jo basic construction has not been planned for that so certain corridors government may plan ki koi koi particular routes mein very heavy loaded trucks or heavy loaded vehicles can travel this is another area that is working on this area aur ye bhi hai ki jo waste material like plastic and all ka bitumen me kis tarikai se use karna hai and then the road laying can be done this is another area where lot of work is being done so there are areas that will evolve as the time on particularly related to the automotive only i am speaking but on the other areas there may be many more sir i have one question sir what is the main difference between the ece and eie branch and which branch has more scope in upcoming times electronics and telecommunication ece electronics and instrumentation electronics see these are almost uh what can i say sister branches the telecommunication branch will look more into the communicative aspects on the vehicular side just abhi vehicle ka related bolenge to mf just say bula connected vehicles is going to be one area now connected vehicles matlab aap ek raste mein ja rahe hai aap ke aage mein traffic jam hai ke ni aap to ask kala google map dekke dekhte ho but now a vehicle that is going on that direction can communicate with your vehicle and you can say that okay that is good now three vehicles ahead of you are going to suddenly break aap ko abhi pata chalta jab aapke saamne wala brake karta hai and it can cause accidents but now you will come to know that the three vehicles ahead of you has brake on the put a brake so these are called connected vehicles so this sab chido mein communications ka part hai but this main instrumentation use hota hai these are all going to be again instrumentation related activities so these are always like sister branches sir but most of the companies give the friends to ece branch rather than eie branch dekhe abhi mein aapko yei ka hon ga take interest in your branch take interest in the field her field mein interesting activities hai hai how much you can dwell on it is the important part abhi abhi mechanically dekhaoghe toh laghega ki isme tab kuch naya ho nira hai but start looking into areas aap ek plan ki jiye ga aapne first year toh abhi chhod deyye first year you have to study the basics everything go through that second year onwards just start reading one or two technical papers on your areas of interest search ki jiye and technical papers aapko milenge thwoda sa muskil lagta shuru shuru me ya dou ya treen technical papers padhiye aap uspa chhota sa eek review article likhye yee chee jee asa-sa karna hai yee these are the areas that i believe are going to work up please make small technical review articles and i think various places you will start finding your you are knowing much better than what your peers know okay sir thank you sir yeah anymore or i think another five minutes five ten minutes maximum sir as the government is favoring ev development but at the same time there are also rumors of blackouts so how we should be tackling this problem in future they can be electricity card most of the states are on surplus some states have challenges but most of the states are on surplus now government promoting ev while they are saying is because you should understand that ek jo developmental process abhi ic engine kato process i amare country almost 1970-80 say amare passive or 50-60 saal se and we are quite mature in that technology we have that evolved that ecosystem in our place again time everybody knows that this because of the environmental concerns and all when the regulations starts tightening you need an alternative solution suddenly we will be dependent on other countries for components and all so that's why government is slowly putting up incentives into place so that the ecosystem start develop the economy as an ee-v bola to jaldi se ee-v a jaganai motor con bana aegar chote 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 uh cabling con kata ha ha us ke controllers con develop karega uska efficiency improvements con karega because making a something is always easy but making it to the optimum to the world standard level is a challenge and that is where the government is pushing it now regarding blackouts and all as i right mentioned this will be slowly addressed as a need a key my any company hota nahi but abhi a coffee reduce okay i don't know in your time in your place itself it's all kithne power cuts out there is hardly any power cut it takes maybe my name but when i left there was hardly any power cut so we are evolving and we will make a robust mechanism for that so so which is the biggest ev startup in india there are a lot of evs that are but love chal ra this ola ka there is a lot of activities happening ether is there there are so many of them are coming up in the two-wheeler segment four-wheeler segment main because established players are only making the evs so we will not know much about it when we tata motors and maindra all of them are working on the ev sector but start up space they have working very much in focus and just like you know you have to announce the booking open kia and there are so many bookings for those vehicles so it's a very good times one of very challenging times and people can look forward to a lot of opportunities in the coming days sir hydrogen energy pe kuch work ho raha hai kya hydrogen pe kaafi kaam ho raha hai abhi aap sunhenge kuch time baad eek fuel cell ka pandara buses ka demonstration delhi mein honne jara hai in coming one to two years and which is done by indian oil ntpc kuch fuel cell buses delhi se leh chalane ka plan chal raha hai panzers buses uh there is focus studies on the fuel cell stack fuel cell ke baare me aap sakti usma chemical chemistry mechanical electronics sabi ke sabi ka rool hai they can all work on those areas because what are the cathode materials what are the anode materials how the chemistry affects the generation of hydrogen so many things are there in place so ye sab areas mein kaafi kaam ho ra hydrogen ke upar from starting from production storage storage material type of cylinder to be stored uh i think it's a very new field and open field but cost intensive because the production cost of hydrogen is still very high once we have uh then we can address much more solutions we are looking at two dollars for hydrogen ka cost two dollars one forty one fifty rupees mega hydrogen mill jack then it will be very economical solution currently the cost price around production cost around 280 290 rupees 300 because compress bottling and all those things comes into play so it's a very good field lot of work is happening in that sir agar evi ka era a jata hai to electrical engineering skill you will have an hand but the others will also will have surely will have a say in that yes sir is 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 आपको बड़ा काफी एजी लगा होगा इसा कंपरेटिव कुस्टियन एन कंपरेटिव मतलब एसस्मेंट है जनरली आप लोग बोलते हैं क्यों तफ है क्योंकि कई चीजों को जैसे आप देख नहीं सकते हैं फील नहीं कर सकते हैं पॉस्टियू कि अप्लेक्स एक्राइट नहीं स्टेंट पहुट ऑपढ़ी कि असनरोपको प्रुट्वी आपता है जिए रॉटिव करण पाख राता है पर उसका applications, we should start working on those application side also, यह कहां apply होता है, थोड़ा सा उसके बारे में आपको अपना inquisitiveness जनरेट करना और apply करना पड़ेगा, ठीक है सर, सर मुझे कारों के में इंट्रेस्ट है तो मैं क्या वो पढ़ सकता हूं इसके साथ, नहीं बिल्कुल पढ़ सकते हैं, क्यों नहीं अचे आते हैं, जो ECE related है, वो आर क्राइं, तो इसस वरकार दिसेशन वरकार क्मुनिकेशन आसपेट्स अपेट्स अपेट्स वेहिकल्स और आपके जो भी कम्मुनिकेशन प्रोकॉल्स करना हैं, वर्यस थिंस आप बेसे होना जुरूरी आपको जो आपको अने वाले ताम में, because as number of components increase, as number of options increase, the supply chain management, operation research, this will also play a very key role in such aspects. अबसर्ड रच्टेज प्रच्टिन में जो cost-effective, cost-unaffectivenesses का मैं वीजिन क्या है? की पाइट? की पाइट इस वन इस अर्व में इसको बनाने जा रहे हो हर चीज में स्केल सिस्वेरी इस वेरी इंपॉर्टन कोई चीज आप दो किलो बनाओ और साव किलो बनाओ उसमें तो में एकनोमिक्स कम इंट प्ले आज अगर आप बोलोगे कि मेरे पास मारुति अपना गाड़ी थोड़ा सस्थे में बेच सकता दूसरा क्योंकि मारुति हजार यं गाड़ी बनाता है ओई बन्दा अगर पांसो गाड़ी बनाके बेचने लगेगा तो उसको थोड़ा महंगा पड़ता है because the resources used are more for for the same output so similarly when the hydrogen ecosystem grows the volumes increase the production starts making high so it's like a chicken and egg situation whether where the guardian here that the médico hydrogen one of them hydrogen banana and it was a cost come cassette over so it is all we are it is all tied down together so UCLA government is facilitating certain ways it can be used at various places and other than the automotive also it can be used and then the volumes increase the cost will start falling and it will be competitive okay i think we can close now yes sir i know that very many questions are there in your mind and definitely you wanted answers of all but due to time limitation abhi mujahe thwada hapa samayi siva ko dekhte hoi i am really sorry to interrupt this but because our speaker next speaker is also has also joined so i want to keep your interaction questions we will definitely convey them to sir and we hope and with that i thank our speaker dr reji mathai so thank you so much thank you thank you thank you for this opportunity for interacting with the freshers and hope they are motivated and increased to take up the challenges ahead of them all the best to all of you thank you so much sir thank you sir thank you sir thank you sir thank you sir okay okay so thank you sir without delaying thank you thank you all uh मैं अभू आपके सामने हमारे नेक्स्ट स्पीकर रमेश व्यास जी का इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा यह भी हमारे SGS ITS के एलमनाई हैं वे बैक सन्ने 1972 में इलेक्टिकल इंजिनिरिंग में SGS ITS से बी किया है उन्होंने एक सेल्स ऑफिसर की तरह अपना केरियर L&T स्विच गियर से चालू किया था और उसके बाद फिर वो बट्ली बॉय लिमिटेड कंपनी में 1987 से 1999 तग जनरल मेनेजर की पोस्ट पर रहे वे सोलर पावर के डारेक्टर भी रह चुके हैं जो कि एक इंटरनेशनल मार्केटिंग कॉर्पोरेशन है और यह उन्होंने 2009 से 2020 तक डारेक्टर्शिप की है उसके बाद वो फाउंडिंग चेर्मेन रहे अभी भी वे फाउंडिंग चेर्मेन है एनरको इनरजी सॉलूशन के दो हजार नो के बाद से अभी तक और इस कंपनी प्रवाइशन प्रवाइशन प्रविशेस इन प्रजेक्ट मैंजमेंट एन्वरिमेंटल कंसल्टिंग भी आप देते हैं और इंगिनियर इंग डिजाइन भी तो देर अवने अस्पेट्स मेने फेशेट्स अफेट्स अवनोर थिंग उन्प्राइशन रोण खरआप दो एफ्र अगा के बाद में आलुमना होने वाले हैं. So I really respect that attitude. Thank you so much sir. रमेश्वियास sir. Namaskar. So I invite you for presenting sir. Please take over sir. Thank you very much Ashwin ji and it is indeed a great pleasure. A very good morning to you all participants, attendees and all other faculty members. First of all congratulations to you all being in this elite group for interaction. Where I think I just switched on when Tapansar who was my senior and who was my teacher as well was concluding. So I was trying to just acclimatize as to how the environment is and what is the sample of the audience because otherwise I'll be just thinking that you know there are engineering students and that's it. So now I would like to give my impression of the group first. I think it's a very very interactive group. So luckily for me I believe in less number of slides and more of talk and interaction. So I have just about maybe about 12-13 slides, there is nothing much. We can talk on hours on one slide if required, otherwise we can interact that will be more meaningful as I can see. Another thing which I find was the element of inquisitiveness which I saw in last one hour. You have lots of queries, a little bit of doubt and a little bit of concern about your future possibilities. I think that's a very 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 positive combination of things. Let me also compliment you because you are at a very interesting and very important junction. I think after industrial revolution if the major changes and much much bigger things are happening in the history of mankind industrially than it is now. It is now because everything which has been done in last hundred odd years in terms of industrial development so to say or mankind development or manufacturing or whatever you call which impacts you in terms of engineering and technology has been challenged or is being challenged and therefore I believe that you are at a very very interesting point where these challenges are not just challenges they are an opportunity for you all because world is rapidly changing. It is not the same as I saw it in 70s or 80s or 90s but between 70s to 90s the change was x between 90s to 2010 it was 3x and between 2010 to 2020 it has been perhaps 9x so the quantum of change is overtaking us so it's sad that even if you don't want to grow you want to be where you are you will have to run at double the speed the same. That means if you don't run at double the speed you will fall behind because others are running at double the speed. This is the environment which is going to be very very opportunity driven for you. We have in our beloved institution keeping in mind and anticipating the future changes getting some wind of it have started creating an environment and a facilitation for the future generation of engineers to be prepared be armed to face the new challenges much more effectively and it has got two components of facilities one is CIDI about which my colleague Apoorva he will deliberate and give you some details just after my talk and I will rather like to focus on our SIF activities which is our incubation forum of the college now before we go over to that may request Apoorva if you are there we can start with the slides now Apoorva Apoorva are they visible sir I have already shared now it is visible okay okay good good yes it is visible so the subject which we will uh evolve our discussions around is innovation entrepreneurship and startup now I am very glad to note that in last 40 minutes some of the words like startup particularly uh have been heard from the very interesting audience that I have here so in other words I am encouraged to talk general but also to handle specific questions next slide please I am I can see it are they not visible uh no sir it is not visible no sir it's not visible not visible uh you want me uh okay uh uh no sir no sir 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 यह लापर प्राप्थ पर विले को जो खिर बाद एट सिर्फ we can we can keep talking about a few things around so the i was mentioning to you that the way the things are changing it's giving it up a very appropriate opportunity and i think for you now the good news is you talked about mechanical and electrical very often and concerns were there but now it is more based on idea and intelligence so it's really it transcends the branch you can be a mechanical or you can be electrical but for achieving great success you'll have to have more intelligence and more idea yeah can you see it now yes sir yes I can see perfect okay so now while welcoming you to the institution I'm sure some of the things which are impacting you and they are already felt by you one of them is cultural shift are you seeing that from your school days to now there is a big change can anybody say whether he feels the same as school or he feels differently different so what is the difference excuse me sir yeah what is the difference so some students are requesting for you to speak in Hindi huh can you tell me about a key cultural shift up a lot that I just have school in the school me thai waisi abhi hai ya kuch fark hai different sir yeah different eek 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 c ish da yee bujai sir abojo community dubu choti si tis ish eek city ki tti abit has grown two states even very good very good so तो एक बात यह हुई कि तूसरा फ्रीडम आपको आप सहमत हैं कि फ्रीडम है अभी आपको जो कंपेर्ट टू थे स्कूल टाइमस यह सब्सक्राइब कॉलेज में वीकेंड डेवलपर और स्किल्स और अपना जेंटरिस्ट उतरस पर हम ज्यादा काम कर सकते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि अभी तक आप जब तैरते थे तो स्विंग पूल में तैरते थे ना यू आ रिन ए ओपन आप सी यू कें से तो वहां पर जिम्मेदारी भी बढ़ जाती है फ्रीडम के साथ साथ दू यू एगरी आपको कोई सुपर्वाइज नहीं करेंगा आपको लगता है कुछ की यहां क्या अंतर है और प्रोफेशनल फील क्या होता है यहां पे हम प्रैक्टिकल वर्क करके देख सकते हैं दूसरा यहां का एगसा निए प्रैक्तिकल करके देख सकते हैं। क्या आपको लगता है यहां पर टीम वर्क की ज्यादा गुंजाईश है यह सब लोग अपने स्टूदेंट्स जो हैं अपने क्लासमेट्स हैं उन पर काफी निर्वर होंगे एक दूसरे पर बजाए स्कूल के लेवल के यू अग्री वित में हर ऐख दो कि वार्स लाड ची ऑने हुआ यह सांट्रिल पर ऐख दो कि आंग टाप टाड्र ट्र sub के उनके सपने पूरे करने के लिए कि आपको नए बातारण में positively और अपने देव को भी ना भूले adapt करना होगा उसमें आप भूल मिल जाएंगे ये पहली चीज है दूसरी चीज है कि आपको खुद की responsibility का एहसास ज्यादा होना चाहिए अब हर चीज में आपको उसका practical aspects और उसके साथ-साथ ideas and thinking, design, concept जिसी चीजे आप आने लग जाएंगे तो इसके लिए अपने आपको आप ज्यादा थयार रखेंगे राइट? no response? yes sir okay go to the next slide please okay now let's come to the subject so i i said in the beginning in the introduction slide about innovation so what is innovation i've given the definition can you all read that definition and this is where your role will be this is where your role in innovation will be and if you have this slide and the following side in the third slide then i think your concerns and worries about mechanical versus electrical and which branch can give you better salary or which branch can give you quicker jobs will start going now so innovation generally refers to the changing process or creating more effective processes products and ideas but it is not limited to products in the era of artificial intelligence in the era of automation machine learning all these things now they are less of product and more of ideas so that is one very very important change that has happened so innovation need not be only on product it can be on product but innovation satis hot aapke service sector mein aapke ideas mein bahaht important aapko aage bharna ke liha ho ga for business this could mean implementing new ideas creating dynamic products or improving your existing services लगी बहुत सारी कर चल गई है कि हम पहले अगर हमें एक रेस्ट्राउंट से मंगवाते हैं तो हमें उससे का बारे में ही सिफ पता रहेगा यहांसे बहुत चारी चॉइजेस पता चल गई है प्लाइटो को प्लाइन किया तो उसने आपने पही है यह उसने एक आपकी रिक्वाइर्मेंट संजा जो आप एक्ष्प्रस नहीं कर पादे हैं और आप कहीसे भी ऑडर करें आपको सर्विस वही विलेगी जो आप Swigi या Zomato से एक्सपेक करते हैं। तो इस इस वाट आप सी कुछ इन्वेशन इस की कुछ अट्रिबूट्स में बोलो। और इजिनल आइडिया, किसी और सोच नहीं था। इस इस बिजाइन इन थीरें इंगिंगिंगिंगिंगिंगिंगिंगिंगिंगिंग सब्सक्राइब करें तो उनको रिस्क लेना पड़ती है जब करोना आया तो उनके लिए सबसे पहले जरूरी होगा है कि वो एक्सिदेशन करा है तो यह एक बहुत बड़ा काम था क्योंकि देवर टेकिंग पीपल डिलीवरी बॉइस जो थे वो कहीं से भी पिकप करते थे तो पहला जरूरी ही हो गया था टीम प्लेयर स्टेंग पॉजिटिव एंड विजन इंटो प्रोड़क्ट और सर्विस अगर आपका विजन है सर्विस के बारे में तो आपका इन्नोवेशन यूसफुल रहेगा इनिटिंग अन दिस बिफोर वी गो तो इस एक इनिक्शन सब्स है कि उसको एफिशेंटली एग्जिक्यूट कैसे करना है तो उसमें सब्सक्राइब कैसे करते हैं तो पहली स्टेज होती कि आपके पास आइडिया होना चाहिए उस आइडिया को डिसकस करिए आपके वेल विशर्स वेल विशर्स नीड नाट बिपरेंट्स वंली वेल विशर्स सम्टाइब बीओर फ्रेंट्स और पूर विए टीचर्स जबराल जो भी आप ठीक समझने होगा डिसकस करें उसके बाद में वाइडिया को आप कॉंसेप कि इसमें क्या क्या लगेगा क्या कैसा दिखे गाई concept लेवल से लाने के बाद if it is a product and even if it is not a product then the next stage which comes is prototype अब इस हद पर आने के बाद में आपको मेंटरिंग की जरूरत पड़ सकती यारी कोई आपको इसमें एक ज्यानी आद्वी जो knowledgeable person है वो आपको इसमें आपको सपोर्ट करें तो फिर उसके बाद में आप इसकी एक टेस्ट मार्केटिंग तो दिर आर मल्टिपल स्टेज़ेस तो इनोवेशन और आइडिया तो सबसे प्रमुख जो इसका स्टेकोल्डर या जो है जिस पर आपका सारा प्रोजेक्ट की सफलता का डारूंदार रहेगा वो कौन है आपके सफलता का डारूंदार कस्टमर पर रहेगा राइट आप कुछ भी बनाएंगे तो उसका पूदिंग लाइज इन इटिंग तो आपको किसी ने उस चीज को उस कॉंसेप्ट को एक्सेप्ट करके उसके लिए कोई प्राइस दी तो ही वो सफल हुआ ना तो आप टेस् marketing आपने test marketing जब की तो आपको समय काफी कुछ फीडबाक लेना पड़ता है मार्केट से कस्टमर से तो आप जैसे मन लीए है अप एक परिकुलर में उसको टेस्ट मार्केटिंग कर से क्टिए एक पर्टिकुलर सेक्टर में है लोकली टीग नीग जोग्रफी सेक्टर कुद प्रेवेंड न्यूसाइ लॉइप फूब झास पड़ भेधिजि पोरिंगों सब्सक्राइब हुआ पर श्तिक्व ठवाट ऑनल एिठ मुझे concept and then go to prototype and then go to test marketing and then get the feedback and incorporate the changes then we do what is known as proper marketing in a limited sense and then उसको उस हद के बाद पहुंचने के बाद हम कहते हैं इसको scaling it up याने अब आप इस चीज़ को आपने पहले वाले जिसे प्रोट्राइब आपने माली जे कोई प्रोडक्त है तो आपने 100 बनाया थे फिर उसकी जो marketing करके इसका करिवन आपने हजार पर मंत के लिवल पाँच गया नाव तो स्केल आप देवर दिफिर एट्रिब्ट्रेब्ट्स so you want to now reach 10,000 pieces of services per month you started with 100 when 2000 and our of this is our services a product per month at that is called scaling up the year history is and then scaling up the bad my competition competition feedback further improvement and trying to remain ahead on the curve etc etc okay so we go to the next नाम आपके तो तो क्या होता है श्टार्ट अप्ट अपनी फाँड़ वन और मोर एक या उस्से जादा लो इक अठा होके एक कोई यूनीक प्रोड़क्ट या कोई शर्विस मार्केट मेल आज के जमाना में हम स्टार्ट आपस की जिनकी बात कर रहे हैं ते आफ पीपल विच मोर यू विल फाइंट यार मोर आईडिया पीपल और देर्फोर यार मोर ऑन सर्विस इंद नाट अन प्रॉड़क्ट अजमाना थोड़ा स्टार्ट अब बढ़ा हुआ है विद इनिशियल फ्रेंडिंग फांडर्स जब शुरुआ का रहे हैं तो थोड़ा पैसा आपको ल जाक्ते लिए आज लगिली वी आरिन एन एंवार्मेंट वी टॉक अबूट जाट लेटर बंस अगें आज यह है कि आपको वेंचर फंडिंग वेंचर कैपिटल फंडिंग के बहुत सारे आयाम बहुत सारे नए कपनीज है तो उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो स्टार् सेकंड इस कॉंस्टेंट लर्निंग इन फैक्ट आई वाज इंटेंटली लिस्निंग टू रेजी मत ही मेरे प्रीवियस स्पीकर उन्होंने जब आतके उसको मैं और जोर देके करा है सकता हूं कि आपको कंटिनियूसली अपने विशह में पढ़ते रहना समझते रहना झानी हैं आप कभी भी Google पर सर्च करके information ले सकते हैं पर उस information को आप क्या interpretation दिए हैं आप इसको क्या मतलब निखालते हैं क्या महत्तु निखालते हैं उसकी बैसिस पर आप क्या निर्णे लेते हैं यह सब आते हैं जो मैना तीसरा point किया है crisp तो पहला grit अपने सबसे महत पूर्ण इसलिए मैंने इसको आखिर में डाला एंवाट इस डाइशन येस जब तक जैसा वो एक अगर पता नहीं आप लोगों को या देखने करीवन 15 साल पहले 20 साल पहले पेप्सी का एडा आता था कि एट पेप्सी ड्रिंक पेप्सी तिंक पेप्सी नो बैट का अब पैशन अब मार्केट में आप अपने प्रोड़क्त अपनी सर्विसस के लिए आप किसी एग्जीबिशन में जा रहे तब ही आप वालेज में हैं तो पैशन विल बी रियली बी ड्राइव नेक्स लाइट पर एस्टाइब okay now what are the relevant things for a professional student we will come back to the things of innovation because these are all again the characteristics of startup and innovative people so start winning certain basic practices I have a question please please go ahead sir I want to ask that if someone has an idea but doesn't have enough funding to applicate that idea so what can he do you can do many things first of all if you have idea and as I said appear social media को कुछ हब तक लाने के लिए कोई पैसा ज्यादा लगता नहीं है और अगर वो पैसा भी नहीं है मालीजे पचास जार रुपे लगते तो उतना पैसा होना चाहिए अगर वो नहीं भी है तो उसके लिए भी आजकल बहुत तरीक है मैं आपको एक ग्जांपल देता हूँ आप लोगों ने नाम सुना है crowdfunding इसने सुना और क्या बताईगा ओगों जिसने सुना कि crowdfunding क्या हो crowdfunding basically एक large amount of crowd से कुछ कुछ थोड़ा-थोड़ा amount घटा करना जैसे मैंने एक आड दिखे अर शेरोल्डर साव अधे कंपनी जैसे कि उसमें हम अपनी जो भी situation है उसे एडविटाइस करेंगे लोगों को उसके बार हम बताएंगे फिर जैसे हम शोचल मीडिया वागेर आप उस पर एड्स लगा सकते हैं और लोगों को जो भी अपना contribution जितना भी वो दे सकते है minimum वो हम उसको contribute करने के लिए के लिए तो crowdfunding absolutely and is crowdfunding के दो-तिन attributes यह हैं तो आप जब किसी को कुछ पैसा देते हैं तो उसकी accountability हो जाती है कि वो आपको बताया उसने क्या किया इसमें वो accountability बहुत कम रहती है तो दिल्ली में अगर आप इंडिया गेट पे बैनर लेके खड़े हो जाएं या गेटवी आफ इंडिया में बॉम्बे में और आप कहें कि में यह concept है मेरा मुझे इसके लिए help की जरूत है तो कोई आदमी वीडियो बहुत लेक कर रहे है यह बीच बीच में क्या हुआ है मकली यह ए आप पाप आप बीच में अर्च भीच आप बीच पादर लेके लίक बीच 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 बादी इस लीजिए टेर्ट काप इस दिए प्लीच विल्सक भी बीच बीच इससे पैसा लेते हैं उससे आप कोई कंडिशन नहीं सेट करते हैं कि आपको सो रुपे देना है या हजार रुपे वह अपनी इच्छानुसार दे जाएगा एक बात दुसी बात जो पैसा कठा हुआ उसके बाद में उस आदमी को नहीं पता कि आप क्या करेंगे उसका आपने परपस महाँ पर डिस्प्ले कर दिया लेकिन वह परपस के लिए आप वो पैसा यूज कर रहे हैं या नि आप वह अदमी को आप अकाउंटेबल नहीं है जबकि वो किसी ने बीच में कहा कि शेर होल्डर या एक्विटी होल्डर तो वह साल में एक बार कम से आप जनरल बताओ जो मेरी एक स्लाइड में कहीन कहीं आएगी आप लोग इतने लगी हैं कि यह कॉलेज जब उननी सो बासट चौसट में शुरू हुआ था तब अलुमिनाई नाम की चीज ही नी थी क्योंकि उनके पीछे कुछ था नहीं अब आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते है अगर आपके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है तो जवाब जिस ने पूछा था कि अगर मेरे पास आईडिया है तो और पैसा नहीं तो उसका हल है सब्सक्राइब करते हैं तो बदले में वो स्टेक्स लेते हैं अपनी कंपनी के एंजल इंवेस्टर का मतलब यह है कि एंजल इंवेस्टर आपसे कोई लेकिन अगर एक भी क्लिक हुआ तो वो फिर इनको बारे नियरे करते हैं तो दे बिकम था इंवेस्टर के विए प्राइब करते हैं ने अगर्ण करते हैं यह सब चीज़ चीज़ें आप्रोच आप्रोच आपक्स तिंकिंग यह सब चीजे जो है एक प्रोफेशन student के निष्ट वह ब्रेंस्टर्मिग, What is brainstorming, I'm sure you know all. विछ चैलेंज़ आर बेंस्टर्मिगारा इस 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 इड आराइट इस को इकठे करके उसमेंसे इस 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 पप्कोता है यानि वो क्या है कि ब्रेंस्टर्मिंग में देरा नो बांडरी लिमिट्स हर आदमी कुछ नो कुछ आइडिया देगा और उसके पहली कंडिशनी होती है कि प्लीज नो होड़्स बार्ट आप कुछ भी जो आपके दिमाग में ख्याल आ रहा है आप उसको एक्स्प्रेस करिये बिकास युद्ध नेवर नो कौन सा इडिया क्लिक होगा तो ब्रेंस्टर्मिंग इस दी वाल जहां बहुत सारे कच्छे आइडिया देगे लेकिन उसमें से कुछ पक्के लिमिटेड आइडिया जनरेट होगे वो ब्रेंस्टर्मिग एडिया नेक्स लाइड पीज अशर आ लोकल सिडिजन जो इंदोर एंपी वहां की बात करेगा बिकास कोई ने कोई कहीं ने कहीं में जर्मनी में या युएस में बैठके भी वही आइडिया इंप्लिपेट कर सकता होगा तो आपके तो आपको उस बारे में सुचना चाहिए अगर आप सुचते हैं कि आपकी और अधियो आपका किस टाप कोई दूसरा अइडिया तो इस वर आपकी अधिया आथवाइस आपको आधरवाइस के करन आधिज है कोई implementation के स्टेज प्याने के बाद में जनरली प्रावलम नहीं पड़ती है एक्सेप्टिंफ और इस ए रेप्लिकेद आइडिया और फिर नॉट पेटेंट इन समोन इलसे पेटेंड देन यह इस न अपर हैं और इफ बोथ आपको यह बात सोचना भी रीचिए आगे जब वो स्टेज आती है तब आएगा ओके नेक्स प्रीज नेक्स लाइड पीज अब इस सब का मतलब है अब चुकि आप स्टेज पर आगे हैं तो यहां के लिए सब से बड़ी बात यह है कि आपको आपको यह आज प्राइम फोकस है तो इंप्रोव यह नालेज बेस इन चोजन फीज फील बंग कि एक हद के बाद में इंजीनेरिंग डिग्री जो है इंट फॉर्म्स अ वेरी गुड बेस और उसके बाद में आप उससे कहां टेक आफ करना चाहते हैं वह आपके उपर निरभर है तो आपने मेकैनिकल चूज किया है या एलेक्रिकल चूज किया है यह इंपॉर्टन है but as the time passes आपके बाकी के attributes बेस्ट इसंड बemporत में तरह देके जोन में सुर्म और स 이제 लेख देंगें स्ट्पें और इंड जोंगरियाई तो तो दिखॉर्म्स अन्क आपनी में एनस अनगवां फॉर्म्स आ इंट है biggest CEOs are there but then there are many where CEOs are also there so it's okay yeah now आप जब इंजिनिरिंग करेंगे तो आपको एक दिमान में रखिए कि आपको एंटर्पेनर गर बनना है तो यह इसके लिए क्या-क्या जरूरत होगी उसके लिए आपको step-by-step approach की जरूरत होगी तो this will be a constant parallel thought not clashing with your engineering studies but supporting your engineering studies in your future initiatives आप अपना भविश्य कैसे आके जाके समारना चाहते हैं उसमें जितना योगदान engineering degree का होगा उतना ही योगदान बेलकि उससे कभी-कभी ज्यादा आपकी इस thinking का होगा कि आप कैसे startup या disruptive technologies के बारे में आप अपने आपको ढाल पा रहे हैं next slide please next slide अपूर्वा, can you change the slide? अच्छा, अब हम इसके benefits की तरफ जाते हैं because then we can again open to the many other questions तो आज की तारिख में हम क्यों startup को इतना promote कर रहे हैं सबसे बड़ी बात कि this has the potential to become rich and famous आपको पता है आज कल के startups इतने बड़े-बड़े valuation पर आ रहे हैं Zometo is a case in point how welcome it was by the stock market आज नियाका का वो चल रहा है IPO नियाका इस आज बड़े नॉट स्टार्टप पांच साल परानी कंपनी है और इसका valuation आज 55,000 करोड रुपे का माना जा रहा है लगबग 7 billion dollar एक आ रहा है वो पेटीयम पेटीयम का valuation आज से 15 दिन पहले 15 दिन पहले तक पेटीयम का valuation था 15-16 billion dollar और अगर उसको साथ से भी multiply करें तो 11,000,000 करोड रुपे के उपर सिरफ पिछले दो हफते में वो वेलिएशन चार बिलियन डॉलर से बढ़के अब वो दीस बिलियन डॉलर का है तो पाइंट नमबर वन वाई वाई थिंक इन तर्मस अफ स्टार्टप स्टार्टप इस पोटेंशल तो बिकम रिच एंद फेमस बिच जल्याओ एंध वाई विट्वन बिच जोर वर लोगा एंध पूर टिलिए अविव्डीश श्चार्टप सबसे बड़ा इनिशिटिव सरकार में लिया है और उन लोगों ने इसका एक जिसको बोलते हैं कि सही वातावरन तयार किया है जिसको कि हम अंगरीजी मुलते हैं कि conducive ecosystem, ministries are supporting, environment is… अपना इस्द हाँ, yes, so now conducive ecosystem का मतलब यह है कि आपको अगर आज आप startup ने तो किसी नखा कि मेरे पास पैसा नहीं है, आज वो चीज की नौबत ही नहीं आती है, क्योंकि काफी कुछ सुविजाय मिल रही हैं आपको मालूम होना चाहिए और उसके लिए ही हम लोग हैं, यह जो हां पर व एगेसां दिल वाई जसेटी हैं, आपके अडिया को कैसे, रिफाइन करके जल कांसरब करके आपकी जो फीजरिडिया को भीज के उस आइडिया को पास कर kalian, this is the current scenario of setup, there is a venture capital culture, this is the current scenario of setup, there is a venture capital culture ration सब्सक्राइब कि अगर वो एक बिलियन डॉलर को अपने रुपे में कितना बोलेंगे सब्सक्राइब करोड का मान लिए तो जो स्टार्ट अप शुरू करता है उसमें वो जब साल भर में छे मैंने में दो साल में पांच साल में कभी इने रीजनेबल टाइम वो जब उसका वैलिएशन और यह वैलिएशन कुन करेगा यह वेंचर कैपिलिस एंजल वाले वो तो जब उसका साथ हजार करोड का वैलिएशन जागा तो उसे हम कहेंगे कि वो यूनिकॉर्ण है आज 2021 का अक्टोबर मेहना खत्म नहीं हुआ है और इंडियाम हैज अल्रेडी प्रोडूज्ट सेवन्टी यूनिकॉर्ण इस साल में इसका एवरेज जो वैलिएशन तो इस यह हाजी 2021 में जो सतर नए यूलिकॉर्ण बने है उनका उनका वैलिएशन अगर एक बिलियन पर लें तो सतर बिलियन लेकिन मैं मैं मानना चाहता हूं कि यह कम सकम डेढ़ बिलियन लें तो सौक सौ बिलियन हो गया सो बिलियन है कि हिसाब से कितना हजार करोर हो गया बताएगा कोई सच है लाग करोड़ साथ लाग करोड़ ना मद्यप्रदेश गौर्मेंट का बजट कितना है लगा हैं तो यह इसकी साइज का अन्दाज़े लगाई है और अब स्ट्रॉंग सपोर्ट फॉर्म स्टॉक मार्केट के कारण यह जो युनिकॉर्ण बनते हैं ना यह जैसे ही स्टॉक मार्केट में आते हैं तो यह वन पॉइंट फाइब बिलियन वाले हैं यह स्ट्रीट तेन बिलियन, पाइब बिलियन, एट बिलियन, यह संभावनाएं हैं, नेक्स स्लाइट पीज, यह कुछ नाम हैं, जो रिसेंट टाइम्स में, बड़े स्टार्ट अप बने हैं, आप में से कही नाम सुन चुके हैं, है और बड़ी हर्ड रेजर पे, अफ कोर्स, जरूद है, धिलियूज, पामईज, विजयूज, तो यह से कही नाम बने हैं, विज प्यूब्स, प्यूब्स, जरूब ने बने हैं, जरूब जरूपे नाम जोड़े लिए इसा रिए और विए झालन प्रस्टार्ट, जरूद ऑट आइम्स, एम्स, बड़े टीजूबूद प्यूद पर लंगिने मेरशियों जम लिम्लाइचिनूरी Newman ऑमाइचिन. विल हो दिस् combin guests. हो पर होकिते हो us crafts अलेचे साथिन। भेने दिसिटारशंेश लिफाशू मेरच अाश्fficities चुझांज लिО्हॉझ टो कि इस्य कृष चुछारी की कि आप अपुर्ववत प्षब्स अवलाब बतर स्चाइब प्रोड एक म् सब्सक्राइब रिल्ड इसाओ ने स्टफ, क्या हम अविल क्या बिल्टThat थेस entrepreneur and for that my best wishes and i conclude my presentation on that note with uh if there is a permission from the organizer then we can have a question answer session thank you very much sir sir sure sir uh sir so please continue if you have some genuine question please please go ahead so he will be definitely answering your questions don't worry about i have only to say about what all facilities are available to whom students share because vyas sir is very much involved in variety of activities and a lot many things to share with the students so therefore if vyas sir can take as much time as he wishes and i can come back again whenever you want me to because the facilities are available the students are available in the institute they can drop down and visit cidi and discuss with me else also i'm available for discussion later on so please allow maximum time to vyas sir uh it's vyas sir's interaction and then i come up okay so great okay so please continue with your questions thank you thank you very much thank you shaker sir are there any startups from our college right now yes yes and apurva can share that details with you may i share right now yes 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 please please okay just a minute i will share a poster with you which will tell you these are the startups officially registered with us you can continue asking yeah yeah that's right any other question we can we will go back to this in any case sir yes sir uh if we don't have an idea about a new product and we have ideas to how to level up the product and what new things uh we can indeed in that so what we have to do yes that is that is the whole idea of startup like i was telling you that the whole idea is to improve if not innovate afresh even if you can come out with a very revolutionary solution that is what we call disruptive technology for example the method of doing a particular thing let us say it was costing 100 rupees and you come out that you can do it in 20 rupees so this is disruptive second is that you if with older method you could reach 100 people and with newer method you can reach 10 000 people so yeah a process improvement is that you can do existing things which is something that you can do something that you can do something newton or einstein something newton or newton can do something newton can do something सकता है पर जरूरी नहीं okay thank you sir is the shared screen not yet not yet sir if we have an idea which is out of the box like no one is thinking about it then there would be more chances of it to be success absolutely absolutely why not why not I'll come to that by the time the screen comes I'll just give you an idea like for example today the world is suffering quite a lot because of the tooth problems you know the dental doctors are thriving now if somebody can come in a very presentable manner the you know and maintaining the freshness of bubble and cut it in proper pieces I think it can be a huge you know turn around startup to cater to a large masses you know so don't convert it into a place because then you become a cut and paste don't do that converting it in a bubble toothpaste make it something different and that's a that's a thing that you can do I mean I'm just giving you the example not necessarily that this is the example so yes you can why not okay somebody asked that do we have any startups already yeah sir may I speak for a while please please this is the on the display you have a document and there are the registered startups as incubatees in our SGS-ITS incubator the first one where the mouse pointer is showing he is Mr. Ashwin Dhanotiya joined by his partner co-founder Mr. Gaurav Paliwal both of them are SGS-ITS students your seniors and they have they are marketing and electric bicycle which works in three modes and you'll be happy to know that this work they have done this work they have done GS-ITS 15 interns with the clean water solutions this is the IIT Bombay Mr. Priyan Shukumat this is the water islands which is the purification environment product this is also market and support you have Umashankar Rajat who is in the animation video number three then then there is a spit cup solution they are outsiders not students of GS-ITS but our incubator they have certain environmental and infection-free cups developed and they are also in the market around 50,000 cups they have already sent sold you have like pharma easy type we have an app which is slightly different from Mr. Shanil Kothari he is the recent edition then some gym trainer for gyming application and facilitating gym this is our remote incubation the gentleman is from Faridabad and other education educator is developing a parenting app incubator Quotium is from Nityansh Garg who is a pre-incubated SGS-ITS incubation forum student he is final year computer science student and this is also started up then sex is from and a person from industry who is very strong technocrate who at the same time products develop then nutritional value Dr. Pooja Pandey 10th number she is developing sort of some nutritional foods and mushroom cultivation and company as a family venture just making products develop so this is just to give you a feel more details you can always find out from our website and if required we can connect you with them also thank you very much if any question was that audible yes you guys yes you guys yes sir yes sir yes sir yes sir yes sir yes sir we can start up on any idea different from our branch or any other field we see India India economic India 辅 India te Magna other way Karna Mr. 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 और उस interdisciplinary approach के बाद में जो product का prototype बनता है, उस prototype का iterative testing होता है, market testing होता है, उसके बाद में final finished product आता है, और फिर आप register करते हैं start-up में, is this point clear? yes sir, okay, तो ये branch का barrier जो है, वो आपको start-up में आड़े नहीं आने देना है, ये तो आपके लिए basic education है, आपको अपना दिमाग खुला रखना है, और इसलिए आपको first year में सारे के सारे courses के बारे में basics बताया जाते हैं, उसके बाद में जब आप product develop करते हैं, तो आपका focus रहता है, कि वो product market में जाके customers, maximum number of customers उसके लिए उसके takers रहें, उसको भाय करें, उसको लें, उसको use करें, तो उसमें branch is not at all any hindrance, सारे के सारे real life काम जो है, वो interdisciplinary होते हैं, यह आप note करके रहें, please, next, yes sir, thank you sir, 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 if we want funds for our start-up, then what would be the best and safest way, sir, sir, if we want funds for our start-up, then what would be the best and safest way, come to me, I will guide you, sir, okay, because nobody is going to give you a fund just like that, unless and until you have, you have proven and the donor or the facilitator is convinced about that your product has a value, so you have to create that value, you have to create that concept and hype in the mind of the people, then only you are going to get fund, for ideation stage, some small funding requirement, please come to me, we will facilitate, not many resources are there, for advanced stage, when you want to launch a start-up, yes, you have to do some other things, sir, please, do you want to end, sir, please, do you want to end, sir, actually, two things in the last five minutes, deliberations, there are no boundaries for thinking and ideas and concept, so this is one thing, and as Apoorva has very correctly said, you have to have interdisciplinary support and involvement at any stage, which can happen with a group of people also, or otherwise, yeah, you will get all, Sanjali, you will get all contact details, there's no problem, and the other thing is, that please keep your mind open and keep on having, you know, refinement of your thoughts before you really articulate them, because first, it should test, it should stand your own test, like, वह लिटेस्ट टेखनोलोजी हो कही से सपोर लेना हो या फंडिंग हो या मेंटरिंग हो या इसको स्केल अप करने के लिए लाजर फंडिंग हो काफ जो भी चीजे होंगे वो कही न कही उसका रस्ता निकलाएगा आप कदम तो है पहला अपने आप में रम जाता है तो वो कही चीजे देख नहीं पाता है इसलिए हम कहते हैं कि स्टार्ट अप के लिए यह बहुत ज़रूरी है कि मैंने कहते हैं अबर ब्रेंस्टार्मिंग वो ब्रेंस्टार्मिंग एक चोटा सा कदम है वो कदम यह है कि आप अपने खुद के स्टेच पे बिफोर यू कम आउट विटे इन और मोर कॉंक्रीट मैनर आप उसको करना शुरू करें स्टार्टप फेल दो कारण से होते हैं या तो उसमें वह वाला लेवल अफ कमिट्मेंट नहीं था या कोई और दूसरा कर रहा था और दूसरा कारण यह होता है कि दे आर नाट अबल तो सी दे फ्यूचर कम अज को और ऑख ऑनिसे डिए आपके विशह के बारे में जानकारी होनी चाहिए ऐस्यूंट की अग्स के आप फैले यह थीамен से बीड़ी से धिल प्लाजमा आया आज आप मुबाइल आ गया है तो जो कोई साभी चेंज जो अनपेक्षित या बिल्कुल एक ब्रेक्नेक स्पीड से स्थेज गतिस जाता है कि लोगों ने अंधाजा नहीं लगा है उसको हम कहते हैं डिस्रप्टिव चेंजेस तो आज की तारीख में डिस्रप तरीके से कर सकता हो या सस्ते तरीके से कर सकता हो या आईडिया या उट्डेटीड होगे उसकी दिमांड ही खत्म हो गई तो यह हमेशा ध्यान रखने का है और दूसरा यह कि स्टार्ट अप आप दो मॉमेंट यू ठिंक आफ इट कुछ नब च फेलियर तो रिस्क होती ही ह तो इतने होशियार पैसा लगाने वाले वेंचर क्यापिटलिस्ट यह मान के चलते हैं कि दस में से साथ आईडिया साथ क्लिक ना भी करें वह रिस्क हमेशा रहेगी है और उस रिस्क को डिरिस्क करने का ही तरीका है कि यू यू गेट हैल्प सपोर्ट एन इंवाल्मेंट प्रॉम देपल वू आर अल्रेडी इन इंड तो आप अपने इसको डिरिस्क कर सकते अगराब की फेलियर के रिस्क सेविटी परसंट थी तो आपकी फेलियर की रिस्क 20 परसंट रहेगी इस कमेशा रहेगी येस प्रीस सब्सक्राइब के लिए आइडिया का आपको जूता कहां चुब रहा है मतलब आपको यह कैसी चीज करना चाहते हैं जो आप को रोज तकलीर दे रही है और आपको उसका कोई हल ने दे रहे हैं तो उसका आप हल निकालिए और ऐसी आसपास आप अगर देखेंगे मैं एक जमाने में सुचा करता था कि मैं बांबें रहता हूं तो वहाँ पर पचास-साठ फैमिली की बिडिनिंग्स उस वकित कामन थी तो मैं सुचता था कि यार हम लोग सब सब्जी खरीदे जाते हैं हम लोग सब करयाना का समान मंगाते हैं आज से 20 साल पहले तो क्यों ना एक आदमी हम रखने जिसको कि हम दिन रात यही काम ले उसका भरन पोशन भी हो जाएगा और हमारा भी फाइदा हो जाएगा तो उसकी दुकान उसको बंद होती दिखी क्योंकि concept of home delivery home service आने लिए तो यहां पर जो central थीम है वो home service home delivery किये उसको आप अगर miss कर जाएंगे तो आप you will miss the boat तो यह कहने का वदले है कि आपको सही idea या सही करने का कोई तरीका आता है तो उसके बारे में आप हर जगे सोचिए है और आप तो यूदे कंसुमर भी हैं आपको क्या तकलीफ हो रही है वो देखिये बागे समवदी संटॉक मार्केट में डेम तच बीफली धर दडिट ग़िए रिषि ब्लेप्वन yellow eyes and it is a it is a unicorn. 0 the platform started to live about six years back by two people call नितिन नवन अदर कामत इन पहले यह कैसे संबह वा कि उनको खुद को तकलीफ हा रही थी कि हम यह स्टाक मार्केट में खरीदने बेचते जाते हैं दिलिवरी नहीं आती है पैसा अफ्रंट देना पड़ता है कमिशन लगता है तो उनका हल कुछ निकाल देंगा तो लोग आएंगे तुक वाइल लेकिन चुकि उनका खुद के अनुबहुत से उन्होंने काम किया कि जो समस्यां वो फेस कर रहे थे उन समस्यां का सुलूशन न आपको होरी उसका ही हल निकाले और इसको ब्रॉडबेस कर लें या कई प्रॉडक्स या सर्वीसे ऐसी हैं जहां पर गुंजाइश काफी इंप्रूव्मेंट की है कम खर्चे में कर सकते हैं या ज्यादा अच्छी कर सकते हैं यह कुछ लक्षन है स्टार्ट अप के शुरु अग्याद चार्ट यह कि अच्तिविटी इसके अच्छाई एसके आप कल यह थे उद्यायत प्रॉडब को में और यह कुछ तार्ट नायस पर ग्ष्टार्ट सवागा इसके सप्ली तो यह कुछ थए नग्ष चार्ट वेस् आटिन एंट कान कार्ट वेड़गं representing all those things and we want to make it but we don't know how to make it because uh if even if we go on to hire somebody we'll have to pay him or a good salary and we don't know that and we don't even have a background to produce in front of someone as cv or something so can our incubator center help us with that like can we hire people and have like see our seniors work with ourselves not feeling inferior that you are working with or something like that and you can make a desirable product yes yes there are many possibilities I'm sure some of these things which is your address ask can be addressed by Incubation Center or CIDI facilities are available we can help you in you know bringing it to a certain level and then thereafter once the idea has even further picked up then we can get in the people who can help you to bring it to the design level is it is not a problem in which I thank you about bulreho what he would this is a session copy or yeah facilities coming will go to the coffee good concept okay so thank you sir sir why stock market is necessary in growth of business to scale up our stock market is not necessary stock market is not necessary because stock market is necessary only when you want money for which you don't have to pay any financial cost understand this job IPO equity raise card in top key accountability to hotel again a financial cost me uti so did not be low stock market we are a very guy but it is not that that is the only only way to do business or a starter there are many startups about a basically um so that I chose to come to stock market but sweetie has not come to stock market so as a new stock market is the only solution for a starter as a new day to start up cut the stock market entry ball must still be hot that so we can have a problem if we saw bucky is structured the stock market meant really bought bought it on the mountain what I'm gonna make start up of order yes I'm gonna write a job when you become a super unicorn then you then only the stock market starts becoming relevant to you scale our stock market cap primarily in growth of a startup I would say role is nil yes please any other question I think there are some some more questions okay so if there are no questions we can we can thankfully close this session and go over to a pool was the session I should this question in chat box yeah I saw that why it is produce so many startups why it is produced so many startups twice the gentleman has visual Sharma has repeated yeah okay so the answer is that the conducive situation conducive atmosphere in IITs in terms of facilities created has been one of the causes apart from the people's desire because it can also be said that why people in Silicon Valley are more from IIT and not from other colleges so you know it's a very debatable thing now what happens is that both initiative of IITs and support from Government of India helped IITs create an environment much early and much bigger for a facilitation of incubation and startup whereas if you really look at IIT Bombay versus let us say GSITS Indoor now GSITS Indoor has started only three years ago whereas IIT Bombay is almost 15-20 years old and then their alumni have put pressure also that this will help in a big way for all that means alumni can pitch into support college can develop the facilities with government support and also their support and whatever I said alumni support was available now we are trying to kind of do the same thing but on the curve we are at least 10 years behind IITs but then we are trying to catch up and I think we will succeed so that is the answer sir why IITs are given so much hype despite they are not under 100 in the whole world didn't get it. What is the question sir. इसका पूछ जवाब ने, it's all relative. महतु कों दे रहा? आप के दिमाग में आप महतु दे रहे हैं, अगर आप नहीं दे रहे हैं, अगर आप नहीं दे रहे हैं, वो तो यह है ना? महतु इसले भी दिया जाता है, कि there is a set pattern and it takes time, you know, there is an inertia, एक आदमी की image is more important than the reality, तो IIT's की जो image है, based on reality, that will carry them on for a long time, हमारे college की भी reputation है, that is carrying us for a long time, but if the institute starts faltering, then IIT name alone cannot save, like they said, कि Rolls-Royce को भी petrol लगता है, खाली reputation पे नहीं चल सेती है, तो आप यह समझ के चलिए है, कि अगर Rolls-Royce जीसी brand को भी petrol की बिना कार नहीं चल सकती है, खाली reputation पे चल सकती है, तो इसी तरीके से IIT's कुछ करते रहेंगे, तो ही चलेंगे, hype नहीं है, reality भी है, काफी facilities है, काफी, उनका intake के level से ही शुरूवात हो जाती है, कई चीज है, let us not be critical about it, yeah, so, if there are no other questions, organizers, can I take 10 minutes to 15 minutes for just showing what all facilities are available, related to the discussions going on, sir, you can continue, please, sir, yeah, Harshit Khandelwal has a question, yeah, can we take that question quickly, yeah, please, yes, Harshit, quickly, go ahead, oh, Harshit, this question, I'll answer you in person, okay, both are good, both are good, depends on your outlook and temperament, sir, may I request you to type your email address and contact details in the chat box, because some of the students have requested, okay, I'll do that, all right, so, I start sharing my screen, formally, I welcome all students to GSITS, GSITS campus, and hopefully, very soon, you will be in the campus, instead of this online business, students, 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 both, बाते होती है, आज़कल, इनोवेशन, नवाचार, उद्यमिता, एंट्रप्रेंजियर्शिप, वगेरा, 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 इससे related, बड़ी, अच्छी फीलिंग आई, जिस रंग से, आप लोगोंने इस सेशन में सवाल पूछे, और जो कि आपने उतना ही, जितनी की सुईना है, जी एस आई टेस में, आपके लिए उपलब्द है, सो, just a minute, I am sharing, do I need to share a window or entire screen? सब्सक्राइब नाट यहाओ अवाओ नाट यहाओ आप लोगों में से कुछ लोगों ने इन-पर्सन विजिट किया होगा जिए साइटियस कुछ अभी करने वाले होंगे ज्यादा गोंफिरे नहीं होंगे लाइबरेरी वाली रोड पर आगे जाएंगे तो एक सेंटर फॉर इनोवेशन डिजाइन एंड इनक्यूबेशन है जो की दोहजार अठारह तैईस अपरेल को इनागरेट हुआ था और यह उसके विजन एंड मिशन से मिशन है टेक्नलोजी डिवलॉपमेंट इस इस तो इनक्येट इनोवेशन डिजाइन तिंकिंग एंड इनक्यूबेशन एक्टिविटी इन टेक्नलोजी और साइन्स पर सोश्यो एक्वानॉमिक ग्रोथ ऑफ तो सॉसाइटी इन जेनरल एंड इस जी इस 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 स्टूडेंट इन पर्टिकुलर यह सी आई डिए का वि करता है इनोवेशन, डिजाइन, इनक्यूवेशन, ट्रेनिंग और इंडस्ट्री कनेक्ट अगर आप जी इस आई टी इस की बात करें जिसमें कि आपने एडमिशन लिया है अलग अलग ब्राइंच वगेरा की सब की बात करते हैं तो आप देखें यहां पर जो सेंट्रल लो एको सिस्टम को जो है वो है हलप करता है जिसमें की एक स्टार्ट अप सेल है उसमें इंस्टिट्यूट इन्वेशन कांसिल है जी इस आईटीस में एक और वर्टिकल है entrepreneurship cell then center for remote sensing and satellite technology या GSITS के दूसरे जो excellence centers है वो है institute industry institute partnership cell है जिससे की जो है वो interface करते हैं indoor और उसके आसपास की industries को CIDA जो है एक और entity है GSITS में SGS ITS Incubation Forum जिसका की बाद में details मैंने presentation की slides include करी है एक company है जो की GSITS as a parent institute इस company को launch किया है जो हमारा official incubator है start-ups को facilitate करने के लिए जिसमें की Tata Institute of Social Sciences Mumbai से हमारा MOU है वो हमारे knowledge partner है जो की इस incubator को facilitate करते हैं मदद करते हैं guide करते हैं connect करते हैं और जो भी हमको guidance की जरौत पढ़ती है उसकी वो provide करते हैं यह incubation center जो है SIF short में सरने भी दो-तीन बार presentation में बोला था व्यास सरने industries alumni और budding entrepreneurs को connect करती है आपस में एक दूसरे के लिए startup ecosystem को develop करने के लिए CIDI बहुत सारी trainings वगेरा activities चलाता रहा है past में और यह सब उसके photographs हैं यह सब उन trainings के details हैं जो कि आप कभी भी इंटरेक्ट करके और ले सकते हैं हमारी website पे भी है यह सारे के सारे details करीब-करीब pre-covid period में इतने घंटे की training 738 की करीब 845 trainings को CIDI जो GSITS के students थे और बाहर के भी थे उनको दी जा चुकी है जब से कोवीड हुआ lots of online activities are going on आपके whatsapp ग्रूप पे जब create हो जाएंगे admission process के बाद में और जब आपकी classes चलेगी इसकी information आया करेगी हमारा social media पे भी आप connect कर सकते हैं उसके details में बात की slide में दे रहा हूं यह सारे के सारे online activities के details है CIDI और SGS ITS Incubation Forum के अब एक सबसे बड़ी बात कि आपके लिए CIDI में है क्या तो there are equipments, there are softwares, there are computing facilities और यह CIDI जो है वो अभी recently आपने paper में पढ़ा भी होगा और हमारे director साब ने अपने उद्वोधन में पिछले दिनों में बताया होगा कि All India Council for Technical Education ने एक idea lab जो है वो grant करी है SGS ITS को तो यह सारी कि सारी facilities उसके साथ में club होके आपके ideas को validate करने के लिए उपयोग में आएगी आपका idea test हो गया validate हो गया यह सारे equipments की images हैं जो कि मेरे खाल से आप physically कभी भी आके visit करके और देख सकते है lots of equipment lots of resources are there और हमने यह सब करने में यह ध्यान रखा है कि department के resources जो है वो duplicate या replicate ना हो need basis पे ही यह सारी की सारी चीजें यहाँ पर create करी जाए जो चीज आपको department में मिल रही है वो आप वहाँ उपयोग करे जो नही नहीं मिलेगी तो हम आपको उसकी relevant industry से भी connect कर सकते हैं आपके पास idea है आपके पास passion है आपके पास काम करने की इच्छा शक्ती है आप अगर उसमें ज्यादा से ज्यादा आगर बढ़ना चाहते हैं तो CIDI और SGS IDS Incubation Forum jointly with the support of the overall ecosystem आपको मदद करने के लिए तैयार है Lots of design packages, काफी high-end software है, इनके multiple licenses है और इनकी value जो है वो करीब 2 करोड के आसपास है जो की CIDI में के resources और in computing resources के साथ में available है और एक अच्छी चीज़ यह है कि आप न सिर्फ इन resources को CIDI में आके उपयोग करें बलकि यहां के server और campus network infrastructure के साथ में इसका उपयोग आप अपने department अपनी lab में भी कर सकते हैं और कुछ-कुछ का जो है अपने residence से भी कर सकते हैं तो यह computing resources हैं लगबग इंदोर अगर जो लोग इंदोर के हैं या familiar है यह के आसपास से इंदोर में पीथमपूर का इंडस्ट्रियल एरिया है एक सावेर रोड का इंडस्ट्रियल एरिया है देवास में है electronic complex है यह कुछ चार बड़े एरिया है जिसमें की इंदोर और उसके आसपास की industries concentrated है तो उन सब के साथ में हमारा connect है हमारा MOU है और वो हमारे साथ में कहीं ने कहीं किसी ने किसी रूप में partnership में GSITS से मदद लेते हैं और GSITS को मदद करते भी हैं कि बहुत सारी activities होती रहती है यहां पर मैं अभी उसमें आपको bother नहीं करूंगा तो यह सब जो है वो उसका presentation है उसके details है CIDI is Institute's Excellence Center अगर यह slide पर आपने ध्यान दिया हो तो यहां पर आप देखिए CIDI की location और इस arrow के साथ में यहां पर SGS ITS Incubation Forum जो की एक official incubator है SGS ITS का जैसे की sign IIT Bombay का incubator है जैसे की IIT Indoor का incubator है उसी तरह से यह official incubator है तो CIDI का एक जो incubation का goal successfully अचीव करने के लिए हमने एक section 8 company जो की government की requirement है SGS ITS Incubation Forum उसको short में हम SIF बोलते हैं SGS ITS Incubation Forum वो launch करी है with a lot of support from Tata Institute of Social Sciences और everywhere available alumni of SGS ITS आज सुबज आप जो session सुन रहे हैं इसमें उसमें भी सबके सब all experts are very key alumni जो की GS ITS का भला चाहते हैं जो की GS ITS को मदद करना चाहते हैं आप लोगों के through तो यह section 8 company 11 December 2019 को incorporate हुई थी उसका objective है to create vibrant ecosystem for technology development and entrepreneurship उसके aim से national priorities से align करना job or wealth create करना platform for technology commercialization and to support startups typically यह equation समझ में नहीं आती है to there are institute departments जिसमें की आप लोग जो है वो admit हुए है जो इसमें की में पावर और लेबरेटरी उप्योग में आती है there is an interfacing agency arrow पे ध्यान दें center for innovation design and incubation which is institute's excellence center and at the same time यह CIDI जो है fabrication lab के रूप में इस incubator का काम करती है हम जो है वो foresee करते हैं भविश्च में यह SJS ITS incubation forum को देश का एक उन्नक technology business incubator के रूप में establish करने की के प्रयास चल रहे हैं जिसमें काफी सारी activities चल रही है और उस हर technology business incubator के साथ में एक fabrication lab होती है यह fab lab जो है वो CIDI है और इसी में idea lab भी आपकी जुड़ने वाली है आने वाले समय में आप बहुत अच्छे time पर admit हो रहा है कि idea lab का काम अल्री चालू हो गया है और अगले कुछ महीनों में आप उसको reality में देखेंगे CIDI के साथ में SGS ITS Incubation Forum का vision and mission to develop and establish a self supporting ecosystem for the entrepreneurs with global perspective to establish an all inclusive incubator to provide support to entrepreneurs by networking of stakeholders is the mission और stakeholders में कौन कौन शामिल है आप students faculty members staff members of GS ITS SGS ITS के alumni दूसरे associated incubators करीब चार incubator से हम already MOU में काम कर रहे हैं and relevant government departments यह सारे के सारे stakeholders है जो की इस incubator को आगे बढ़ाएंगे similarly there is a value SGS ITS Incubation Forum will be guided by and will function under a developed system and procedures strictly based on the following core values and endeavor to make these as organization culture through practice these core values are transparency and integrity professional and non-compromising with the general engineering practices and general social practices contribution to the environment and its conversation अब अभी तो हम sector agnostic incubator हैं जिसमें की जो भी idea आ रहा है उसको support कर रहे हैं क्योंकि हम early stage में हैं इन एरियाज में ideas को support करना और उनका product बन्वाना उनका prototype बन्वाना उन prototypes को market में ले जाना और SIF के थ्रू enterprise create करना meditate pharmaceuticals food and aggregate logistics related to smart city and smart villages environment and ecosystem product and services related to industry 4.0 and product and services related to the armed forces यह सारे के सारे एरियाज जो हमने select कर रहे हैं यह हमारे यहां के departments की strength indoor region का in general ecosystem और वहां की requirement और उसकी proximity महूँ जैसे एक armed forces के center के पास में होने का को ज्यान में रखते हुए यह कुछ आप slide मेरे world document में देख चुके हैं यह सब लोग जो है वो कहीं न कहीं किसी न किसी डंग से किसी न किसी फॉर्म में इंक्यूबेटीज रहे है एस जी साइटियस के आपको जो यहां पर आप जाइन करेंगे एजन इंक्यूबेटी थूए साइफ एड़ थू सी आईडी आई एस वेल ट्रेनिंग और एजुकेशन से रिलेटेट सर्विसस मिलेगी क्या क्या हम देते हैं मेंटरिंग एक आइडिया आया तो उसको सबसे ज्यादा जरूत पड़ती है कि उसको कैसे प्रोटोटाइप में बनाना उसकी मार्केटिंग करना तो हमने अल्रेडी पंदरा मेंटरिंग एरियाज आइडिया जनरेशन के बाद में एंटरप्राइस क्रियेशन के पाथ में जो आते हैं उसके आइडेंटिफाई कर रखा है और करीब कि 45 और प्रोफेशनल्स और एक्सपर्ट्स आप सब को मेंटरिंग करने के लिए जो है वो अवेलेबल है उसके लिए आप जब भी उसकी आवशक्ता हो मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मेरे कॉंटेक्ट डिटेल्स मैंने चैट बॉक्स में शेयर कर दिये हैं हम सीट फंडि तो वह कनेक्ट प्रोवाइड करते हैं दूसरे इनकुवेटर से नेटवarson और से एकिनलोजी में सब्सक्राइब डैते इलेक्टु या सब्सक्राइग एर ड्रेल्स मेंट मुलर क्टी राइट रेलेक्ट सर्विसेग बहुत तार्व Quan हैं वो over the period of time आपको पता चलेगा and this is the slide I think which you should note or get used to it. यह website पे भी available है SGS ITS incubation forum यह हमारा email address है यह भी कर सकते हैं यह जो है social media presence है जिससे की SGS ITS incubation forum की overall activities के बारे में आपको जानकारी मिलती रहेगी. इसले दिनों में जो जो भी चीजे हुई है इसमें सारे के सारे photographs आपके seniors के हैं जिन्होंने कुछ काम किया entrepreneurship से related product development से related company creation से related वो सारे के सारे newspaper cuttings है and that is all from my side I think I have kept the type I can if organizers permit I can take up a few questions otherwise I can I'm available through my contact details. अज़र कोई सवाल मोग आपके लिए परी संटों का लेकर रखने है and if we send you to तो चुकि आप college में है आवाज नहीं आ रहेगी आवाज नहीं आ रहेगी आवाज नहीं आ रहेगी सर आपसे request है कि अभी जो दूसरी जानकारिया अभी देनी है उसके तहत में आपकी queries को अगर बच्चों से लेकर रख लूं तो चलेगा सर्ण? I don't have any problem institute में full time available हूं more than institute timing so it is your take as per the program proceeds students who may have contact details we share email करेंगे तो उनको सारे जवाब मिल जाएंगे मरे से they can call me on this number also जो उनको शेर किया है so whatever one or two questions if there are very specific I can take else we say thank you very much so I permit for one two questions please sir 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 4.0 sir industry 4.0 industry 4.0 4.4 industry 4.0 क्या होता है ये जो अलग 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 industrial revolutions हुए है ना उसमें आज बोलते हैं industry 4.0 where there will be a lot of automation and involvement of remote controlling of the devices through some kind of internet connectivity IOT and inclusion of AI and all that I can share a document with you and a very good presentation for industry 4.0 you just drop a request on my email yes sir did you hear me yes sir yeah so आप मेरो को अपना जो है एक मेल वेजिए कि मेरो को industry 4.0 के बारे में थोड़ा सा जानना है मेरे पास में जो मतेरियल है वो में आपको मेल पे भी दूआ okay sir okay one last question please okay so if there are no questions okay so thank you very much and you are always welcome anytime CID open from 9 a.m. to 9 p.m. in the institute to support entrepreneurship related activities और वो क्या क्या होती है अपना देड़ घंटे से वही बात कर रहे है thank you very much to all the students as well as organizers for providing us a chance and rest assured that your period of stay in SGS ITS will be we all we all are committed to make it wonderful fruitful useful for your career now the ball is in your code how you shape your career and how many efforts you put in in the coming four years thank you very much once a year sir thank you so much thank you sir thank you so much अब है इसके साथ मैं अभी यहाँ पर अपने निक्स्ट जो प्रेजिंटर है स्कॉलर्शिप से संबंदित जो समस्या है हमारे बच्चों की रही है साथियों की रही है उनको खास करके बहुत सारे questions थे मैं समझ सकता हूं कि time अभी भी लिमिटेड है तो सारे questions तो हम नहीं के attend कर पाएंगे लेकिन करदम जी मुकेश करदम जी हमारे बीच मौजूद है जो कॉलेज में scholarship से संबंदित jobs देखते हैं उनसे मैं request करूँगा कि sir आप take over कर ले और अगर आपकी तरफ से कुछ पहले present करना हो तो आप present कर दें और बाद में मैं अपने बच्चों से साथियों से request करूँगा कि वो आपसे अपने queries पूछते रहें so we have half an hour for this thank you sir okay को जानकर ही दूँगा जिसमें मुख्यमंत्य मेधावी योजना की संब्द में जानकर ही दूँगा इसमें कुवर्मेंट ने एक क्राइटीरिया दे रखा है कि इंकिन विद्याद्यों को स्कॉलेशिप मिलेगी मुख्यमंत्य मेधावी योजना के अंतरगत जिन विद्याद्यों की जे डवली की रेंग देड़ लाग के अंदर है प्रस जिनकी 12 में सीब्येसी बॉर्ड में 85 परसेंट और MP बॉर्ड में 70 परसेंट से ऊपर है यह वो जिनकी पारिवेरिक आए छे लाक के करीब है उन एक्तियों को यह चात्र रती से संबंद चात्र रती प्राप्त होईगी दुस्री बात एक इस चात्र रती के अंतरकर बच्चों को जो सांसान की टूशन भीस है एक्जाम भीस और मिसलिनेस जो लास्ट यह रहें करीबन विद्ध्याद्यों करीबन बानुन होजार एक करीब चात्र रती बात तो ही थी मुख्यमंति में विद्ध्याद्यों को एंपी कि एंपी का मुल दिनासी होना अनिवारे अनुस्चित जन जाती के विद्ध्याद्यों को के बारे में आपको जान करिए दू बहुत अच्चे जो अनुस्चित जन जाती के वह जिनके परिवार की इंकम छे लाक से कम है उन विद्ध्याद्यों को यह स्कॉलोशिप की पातलता आती है अपना आए के विशे में थोड़ी चर्चा करें तो परिवारी का इसमें मायन में होती है अगर परिवार में मदर फदर दोनों जॉब क करते हैं तो दोनों की इंकम मिलाके यह परिवारी का मानी जाएगी कि अ कि कुछ विद्ध्याद्य को कुछ बूचना किसी को मुक्का मैंते में राभी और अनुस्चित जन जाता दिखिए बारे में येस सरे कुश्यन येस सर्टर वह अपना जो कॉछ इंकम प्रूफ क्या जमा करेंगे इसमें इनका अगर मदर फदर गुवर्मेंट जाब में है तो जिस डिपार्टमेंट में हैं उनका वहांका फॉर्म नंबर सोला उस सोला के बीस में तैसिल दार दारा पस्तूत आई फर्माण पर तो दोनों चीज़े जो टीएफ डबलू में आते हैं वो में धावी उजना भर सकते हैं वह भर सकते हैं अगर उनका जे डबली के सब्सक्राइब कर सकते हैं अब होती है क्या हां इंकुल होती है लेकिन अभी हमारे होस्तल अभी चालू नहीं हुए है कि जो एक वाई सी होती है में धविच आत्र के लिए तो वह बहुत पर निया चलेगी नहीं वह के पौटल की साइट पे जाएंगे माँ आप के वाई से करेंगे तो आजयेगा उसमें आपको अधार कर नबर टालना पड़ेगा अधार कर नबर टालेंगा तो आपके जो जो तो मोबाइल नंबर एड है उसमें वोटीपी आएगा तो उससे वेरिफाय हो जाएगा मतलब की साइट तो जाकर एक वाइस ही कर दिया स्कॉलेशिप सेक्शन गूगल की साइट में एंपी स्कॉलेशिप सेर्च करेंगे तो उसमें आजएगा अच्छा सर वहाप एक के वाइस ही का आजाता है जी जी सर अगर मम्मी वाप जो है वाप प्राइट जो में होता है तो उसमें क्या डाली अभी अगर होस्तल अलाट होगया तो यस कर दो अधर्वाइस नो कर दो अगर एक फिछले दो साल पे ले गवर्मेंट ने एडिशनल वाम दिया था जिन बच्चों को स्कॉलर्शिप में अलग को उस्तल की नहीं मिलीती उनके लिए अगर वो गवर्मेंट अगर चालू करती था एक अडिशनल आपको अलग से देना परेगा सब्सक्राइब करने के बाद ऑफलाइन कुछ सब्मीट करना है कॉलेज में और आप कॉलेज की साइट पे देखेंगे तो हमने एक नोर्टीस डाला है उसके मिजर कर जो अपने जो दे रखेंगे वो सारी चीजह जमा करना पड़ेगे आपको सब्सक्राइब कितनी स्कॉलर्शिप मिलती है इसमें में काई में दावी चाहत्र बरने से कोई लाव होगा शर्ट पिज़एगा अब दूब्ली चीट में मदधिश में दाविशात दूजन अबने से कोई लाव नहीं गाएगा आपने जो प्रीस बरी है इक रांटी अपर इफर्ट हो जाएगी परिश्ट कितनी इसमें मिलती है कोई इसन बाइं अब ब्रांश को आपकी वी नहीं फार्मा वी फार्मा वालास्ट ए नांटी तू अउदलन हुए थी और सर सी एसी को नांटीटू हुए थी रास्त गाश्ट कर लास्त एद्टिव प्रूद्व हुत्वी थी अए कि आई पी को आई बायो मेडिकल तो आप ऐसी का लो तो अच्छा रहेगा अच्छा पिक है के लिए कब आएंगा इंफॉर्मेशन कोई नहीं आया है अगर आप स्टी एसी के हैं तो एंपी टॉस पे विद्गराई पंजन होता है वह आप पंजन करा के रखिये पे लिए सब्सक्राइब के लिए है क्या कोई और स्कॉलर्शिप क्या करें लिए क्या तो अब अगर रखियों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग पहले अपना हैंड्रेस कर दीजे और फिर आपको वह अपना पूचे गांड़ करेंगे तो हम लोग अभी सेशन क्लोज कर देंगे यहां पर ठीक है कर्दम जी आप से रिक्वेस्ट है कि जिनका हैंड्रेस आए किवल आप उसी को एंसर करने के लिए उसको क्वेश्चन करने के लिए बुला लीजिए सब्सक्राइब अगरो जें अरे यहां करना अपको यार कि क्या क्या स्कॉलर्शिप रहेंगी इस्कॉलर्शिप रहेंगी कुन सी फायदे मन जादर है कि SCSP, OBC कि यह आपका काई में है माइनोरिटी में है मेरा तो माइनोरिटी में नहीं देखता है मैधावी अगर आपकी डेडवली इसके यह रेंग डेड़ लग के अंदर है और आपका 12 में परसेंट है और आपकी इंकम जो लिमिट है उसके अंदर है तो आप मेधावी कर सकते हैं ठीक है सर मेधावी में अगर क्राइटेरिया मीट करते हैं तो 100% चान से क्या आपको scholarship मिलती है कि लिमिटेड बच्चों को मिलती है नहीं है मिलती है 100% मिलती है अधर के बाद 12 के बाद 12 के बाद gap हुआ हो तो मिलेगी उसको मिथा भी मिलेगी उनको सर यह फॉर्म 6 के पूचा इने नोटिस में उसका क्या करना है फॉर्म 6 करके फॉर्म 6 करके हमारे लाइबरी में फोटोकापी आपको उसके एक मिल जाएगा एक चेक लिस्ट और यह दोनों चीज होगा आप मिल जाएगे आपको सर जनरल के लिए करदम साब यह वह फॉर्म यहां पर जो लोग अभी नहीं है ना तो वैपसेट पर डलवा दीजे प्रिंटाउट निकाल सकें प्रिंटाउट निकाल सकें उसमें डलवा दीजे और एक एक मैं नाम बोलता हूं उसके बाद एक हेंड्रेज वाला अभिज्यान प्रोहित बोलें यह सर जनरल के लिए मिधावी के अलावा कोई स्कॉलर से भैसर एक संबल है वह भी उसमें भी क्राइटीरा जो आता है वह मिधावी के जैसे आता है जे डेवली की रेंग और आप पर तो दोनों सेमी है अधिया थो फुल फुल हो रहा है सर जैंट्रल सेक्टर की स्कॉलर से भी है जोली मैटम ने बताया था जैंट्रल सेक्टर की विए तो जोली मैटम को उसे पूछना पड़ेगा ठीक है अभिगान हो गया आपका जो जन्रल में जन्रल कैटेगरी से हूं और बीम ब्रांच है तो मझे कितनी क्या स्कॉलर से मिल लेगी मैं काई में मेधावी की लास्टे रूम मेधावी के बायोमेटिकल को एक लाक अल्ली से सेंक्शन हुए थी जिश्थ को साइट पे देखिया है हमने नोटीस डाल दिया है उसमें सारे डॉकुमेंट की लीस्ट लगा रखी है जी सरड़ सर स्कॉलर्शिप और मेधावी में से कौन सी बेस्ट रहेगी एस्ट तो आपको सेस्ट के लेना चीए उसमें लास्ट बहुत ही कम मिला था आपको 20 एहर कम मिला था दुछों को लेकिन उसमें मेंटेनिंग चार्ज आपको मिल जाता है साड़े पांच आर रुपे और मेधाव साल बर का गेप होने के बाद भी हो चालू रहती है और इसकी लिंक निया है ये स्कॉलर्शिप वाली की लिए अगर आप फास्ट यर में हैं तो एक MP टॉसकर के साइड है उसमें किद्रिया ही पिंजन होता है वह आप उसमें पिंजन कड़ा के रखी है अगर मेधावी लो अगर मेधावी अगर आप तो तो मेधावी लो मतलब सर कैसे भरना होगा उसे क्या करना होगा सर एंडूल्मेंट नम्मर क्या मेधावी की स्कॉलर्शिप हर यर मिलेगी एक्स्कूलर्शिप का क्या रहेगा एक्स्कूज मी सर अभी रुख जाईए अभी पहले हर्शत बाटी जा लो मतलब यह ओवी सी में पी डवली डी की स्कॉलर्शिप पर रहता है हाँ तो कि अगर तो पिस वर्थे नियसमें सब्सक्राइब मिधावी का एक रूल है जिनका फरस्टेयर में अपलाय हो गिया वो सेकेंडेर में करते हैं बीच में से मिधावी नहीं मिलती हूँ ओके सर्थेंकिस्टाइब जैसे आपने बताया कि आप होस्टल अभी ना भरें मानलों में होस्टल अलॉट हो जाएक और दूसरी में आपने जो मिल जाएगी बाकी का उस्टल का कर ने जिन बच्चों ने फीस कंबर डीती यह उस्टल का नहीं बढ़ाता तो एक एडिशनल फार्म उन्हें ऑनलीन डाला था तो फिर इस बांग डालते तो आप होस्टल का एडिशनल बढ़ सकता है अदर्वाइस आपको अभी यह फीज बरी वही मिले गिया कि पर मार रहा है वोलो तो इस इस फाइव थाज़न उनको अलांस मिलता है इससे करके 77 थाज़न उनको मिलाता है सब्सक्राइब करें एक तारिख थी अभी एक तारिख है चाहिए फिटींद कर दी ना भी अभी अपने शर्वी की करिये भी अच्छा बीटेक वाली की है वो जो बीटेक जो रोसा बगर है कि कांड ठीक है सार्वी स्पॉलर्व शिप में ड्रॉपर्स का भी कुछ क्राइटेरिया है आएका ड्रॉपर्स को भी मिलेगी नहीं ड्रॉपर्स के बाद ड्रॉप लिया हुग है तो हो जाता ना से तुमको ड्रॉपर्स के आए कोई पूछ रहा पर पॉस्मेटर के लिए सब लोग नोट कर लें अच्छा और आवर स्पॉलर्स के साइट में भी जाएंगे सब तो उसमें कॉलेज को और ब्रांच को सार्या गौर्वर्मेंट ने डाल रखाए असक नम्हांव कर दितिन अफिल मलडकर प्रजिश्ची वालिवालों की बोले थैं हमने रेट आख रख वर्मा का परवल्मेंट आपisen ने बॉला था हां निए नए बड़नाट निए बी फार्मा का करने प्रावलम है क्या व्र्मा की बढ़ा दीज एक को यह चल दा था ए सब्सक्राइब कर सकते हैं कर सकते हैं उनको टूशन फीस नहीं मिलेगी बाखी की जो एक्जाम फीस और मिल जाएगी अगर उस क्राइटेरे में आते हैं जो गोर्मेंट के रूल मिधाभी के तो मिल जाएगे निकों सर एसर रूल तो नहीं कि टीएफड़ो का अलड़ी मैं बेनिफिट ले रहा हूं तो अम्म्मव का नहीं ले सकते हैं अब पोस्टमेटर के लिए अपलाए कर सकते हो अब बॉबीची का अगर आपके बाश्टिपिकेट है एस्टेम का तो आप अपलाए कर सकते हो तर कितनी स्कॉलरशिप मिलती है वो लास्ट ये टॉन्टी एट थाउजन मिली थी अब्स्याड़े अब अब कर दो आपके अधर का अधर का देखेंगे अपके आधर का अधर का देखेंगे अधर काट से जो एकाउंट लिंक होगा उसमें पेशा आएगा सर मुझे आप पूरा मेघावी का प्रोसीजर बता सकते है सर प्लीज आप कालेज की साइट पर जाएंगे उसमें नोटीज जलाएंगे आप अधर करेंगे अधर करेंगे अधर करेंगे अधर कराना पड़ेगा पंजयन जिसको बोलते हैं वह पंजयन के बाद आप वह पासवर्ट के थुरुआ अप मेधावी का फॉर्म बर सकते हैं और एंस रगवंची सर एक और एक वस्टन मेरा कि सर यह जैसे एसी ब्रांच है मेरा तो इसी में जनरल के टेंगरी में कितना है स्कॉलर्शिप नई कौन ची इस इस कॉलर्षिए अगर अगर यह जोसा में कोई कॉलेज जैसे मिला तो बाद में कॉलेज चेंज तो नहीं हो सकते ना शायद मैं मामत भार यह जग तक रोसा नहीं होता अगर आपकं का से तो सर मेरा इसी ब्रांश था उससे आइटी ब्रांश किया है तो अब इसको लाकर है डाइटी की साथ अब आदी हृई तो उसका अलट्म अंट्यटर उसकी फीसर संब लगा यहां से मिलेगी फिर में आइका आई टी अडियर निकलगा होगा जिनकी ब्रांच चैंज दूगी आपको आया होगा मैं यहां से अलोट में लेकर होगा यहां जीन नीके बाद भी पोई ब्रांच अप्ड्रेडेशन होगा या जो ब्रांच में दीए वह फाइनल यह सब्सक्राइब करना है कि अलग से करना पड़ेगा अब आइटी की जो वड़ा दिये अगर वह एंपी डॉमिसाइल की नहीं है तो उनके लिए कोई सी स्कॉलर्शिप होती है यह राज जी शाशन की है इसके लिए एंपी डॉमिसाइल ज़रूरी है सर यह OBC वाले के लिए MMVY के लावा सब्सक्राइब कोई और स्कॉलर्शिप है क्या नहीं एक संबल जो आपका MMVY है उसमें वो सेम क्रेटेरिया दोनों का सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं नहीं कोई एक सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं वो जुली मेडम बता पाईए आपको अगर जो परेंट्स हैं मतलब वो अगर प्राइवेट जोब में तो क्या क्या करने पाड़ेंगी एक तो जहां जाप करते हैं वहां का एक सटिपिकेट या तो प्राइवेट जाप में तो उनको वहां पर सोफार्म नंबर सोला मिलता होगा अच्छा और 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 उनकी उसके इंकम जो कुछ जिक्ट पर कि आप फिफ्टीन नवेंबर के बास समिट कर सकते हैं क्योंकि अभी हमें जोशा से कॉलेज मिल गया तो इसलिए कि अगर वह देट बढ़ा देके तो हम आगे बढ़ाएंगे से कैटिक्री में अमांट कितना मिलेगा इसमें अब इसलिए पार चे मेने का दिया था उन्होंने लॉग दोंके कांट कितना मिलता है मिलता है सर अवास योज ना में अवास में पिसली बार बारा जार अपर यह देट छे मेने के उन्होंने अच्छा ठीके सब्सक्राइश के बाद एक डिकलेरेशन फॉर्म है इंस्टिटूट है इंस्टिटूट स्कॉलर्शिप नोडल ऑफिसर वाला यहां के सॉलेज में इसमें जो फॉस्टिटी फीस थी यह 93550 थी तो इसमें फीस को अप्चेन आया था तो मैंने यही वाली फीस जादी यहीं जालना थी सब्सक्राइब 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 के लिए इसके मतलब प्राइवेट उर्गनेशन जैसे वह फाउंडर फाउंडेशन फॉर उनके लिए तो अप्लाइगा सकते है ना अलग से जुझे मिन से पूछना पड़ेगा अपके सब्सक्राइब करना है अब गूगल पर इंप स्कॉलर्शिप सेर्च करें यह तो उसे आजाएगा आपको इसका बीफ फार्मसी फर्स्ट यहल को फीस कितने भरनी है वह में बीफ फार्मसी फर्स्ट यहल वालों कि को जी में मेदावी में हां मेदावी में निट सेर्फ फार्मसी वालों को कितनी नाइइन थ्री नाइए फार्फ जीरो छर्ट यह नाग वागम जिरो जय है काउं के बेटी के बजाएक बजाएक की स्कॉलर्शिप ले सकते हैं हाँ कोई एक भी एकी स्कॉलर्शिप ले सकते हैं कि इंद्धान में विए एकिसेहर ने कम्पूटर साइन्स कॉम्पूटर साइन्स सब्सक्राइब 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 था तर्वालो जिखे ए घर यहांगे अप्रहों हो उस्टी अन्चथ नियुक्ति हो राइश कुछ झाल खाल ऑखुछ जो जो कि युद्ध खाल जो चुरएंगे से युद्ध बड़न आज में पोश्ट की अटियुक्ति नहीं कि आए ते इसे यह नियुक्ति अट फिट के व स्कॉलर्शिप में कुंछी ब्रांच है सर एस्टी कैटेग्री ब्रांच कुंछी है आई टी है सर आई टी यह सर आई टी लाश्ट यह उनको आई टी वाले को फिर्स्ट यह वाले को एक लाख रूब स्कॉलर्शिप मिलती है क्या फिर नहीं नहीं कोई से एक स्कॉलर्शिप लगाप कोई से भी एक सब्सक्राइब है उस पें जो है उसमें चालान और प्रवेश पत्र तो वो क्या है हम आइक अपने एडमिशन करा रहा था और एक ऑनलाइन सिलिप वहा होगा था था जैद मिलने गे लिएपको यह जमा कि था वह था रूश्ट का फिस जमा कि ठी थी उसको वही क्या चंश्ड कशा नहीं है सब्सक्राइब करेंगे तो उसमें पेले आपको एक पंजेन कराएब भाना पड़ता जिसको हैं पंजेन मुलते हैं यह सर एक बार पिट कर अधिदो करें प्रूशन फीज कितनी आती वेपस नहीं है टोटल फीज आती है अश्चानि फोटावजन आई थी तो तौब गपार नहीं खुदना तो कितनी आईगी फिर फिर भी थानती है जिए सब्सक सब्सक्राइब छीट्टेग्ट वह कुछ देखेज़ में वह से प्रश्ट्राइब इस थीजिए प्रेस्टिट्ट्ट में किका वस्टिए राइटी शेवेंटी टू साज़न प्लास थाउसन थाउजन हमको एक लाउंस सलेक्से मिलता गुल्मेंट तो सेवेंटी तो फीस वागर refund हो जाती है यह आप पूछना बढ़ेगा यह वह वेबसाइट से मेसेंच में लिखके बता दीजिए सर कर दो कि अब पालेज की साइट पर देखेंगे तो नोटीज दला है उसके नीचे में ने सारी फीस डाल रखी आप देखेंगे तो नोटीज दला है प्लिज सर अब नुमर सिक्स टे और चेक्लिस्ट ऑनलाइन रखी डाला निया में इने में सर बोलेई में उसके डाल दूगा ता आप साइट पे से उताल ले ना कालेगी तक सब्सक्राइब का बता दीजिए प्लीज के सब्सक्राइड का बढ़ेज का अब प्लीज का प्ली जब आपको लाइबरी में मिल जाएगा कि अपने बीवाइब के अलावा ओबी सिगल गई चाइल्ड के लिए भी पूछ नहीं है सिंगल गल चाइल्ड में ऐसे कुछ मिलता है क्या नहीं सीवेगी स्कॉलर्शिप में एक लाग तक की स्कॉलर्शिप मिलेगी तो सर बाकी के जो सेकेंड यह थर्ड यह रहेंगे उसमें भी मिलेगा क्या यह देखिए आप ब्रांच कौन से है आपकी सर आइटी है आईटी है आईटी में एक लाग रूपर मिला था प्लस फाइट आउजन्ड अलाउंस मिला था उनको सर यह के लिए कि सर चारो साल के लिए यह गवर्में पहली जारी हुए तो सर वो देखिए आपके बाबा काई में जाब करते हैं सर प्राइवेट जॉब है कोई कंपनी है क्या है आई सर कंपनी है तो महां के लिटे रेट पे लिखवा ली जिए कि यह करते है रों उनको वर्ष 20-21 में इत्ता वेतन मुक्तान के गया सर देड मह पहले आयकर ब्रामान बुत्र वाना है उसके साथ में प्राइवेट जॉब में था ही के लिटे रेट में लिखवाना पड़ेगा आपको जहां जाब कर रहे हैं फॉर्म सोला जरूरी नहीं है उनको नहीं मिलता तो आप लिखवा लीजिए एक सिंपल के लिटे सर अगर पा के लिटे सरी इसमें सर्ट रिटें अगर नहीं बढ़ते हैं सर दोलाग दसजार लिखिये तो रिटन अगर नहीं भड़ते है तो चलेगा विना उसके इंकम टेक्स एक एपीड़ेफिट बना लीजिए यह कर रहा है आपके बादर और उनकी इंकम मित्ती है स्कॉलर्शिप कब तक आ जाती है कौन सी स्कॉलर्शिप में विवाई की में विवाई के लाश्ट यर मार्स तक आ गई थी और इसले साल के अभी भी कुछ करीब साथ बच्चों के अभी तक नहीं जिन बच्चों ना लेट फार्म पर रहेते हैं स्कॉलर्शिप कब तक अप्लाए कर साथ प्लीज डाउट वन वाई वन लीजिए सुन ने पा रहा है प्लीज कि था आए ज़स्ट क्यों आजाती है था हरो कि अभी सेर्व को प्लीज हें लिए कि आफिस कि इतने मज़े तक फाला है डॉक्यमेंट समिट करने के लिए टमुट 5 बेल तक पर इसरे चलिब आई जाती है सरापको कोंटेक नमर मिल जाएगा क्या 0 731 258 2 134 कर दो कर दो कर दो हमें सब्सक्राइब वह सब्सक्राइब कोड़ा से अश्यए नगे अफ्राइब जाएगा तो फीस बापस होने की भी तो डेट बढ़ गई होगी न के इड्मिशन सेक्षन वाले बताएंगे मैं स्कॉलर्शिप कर देख रहा हूं सर एसी की पोस्ट मेट्रिक के लिए क्या कि ब्रोशिजर रहेगा आप पहले इद्गराई पंजन करा दीजिए इद्गराई पंजन कराने के बाद आपके मोबाईल पर आपका पासवार रजाएगा फॉर्म पर पाएंगे अब तक कर सकते हैं डेट इसकी लाज़ डेट का सेवेंटी सेवन थाउजड उनको बच्चों को मिला था ठीक है सर मैं इसी ब्राइट है सब्सक्राइट के लिए विद्ध्यारतों के लिए कि यह भी आवाशक है उनके स्कॉलर्शिप के लिए स्कॉलर्शिप नहीं मिलती हुआ है जो है टोटल इंकम हो थर्टी सिक्स थाउजड ही है पूरे साल की तो उसमें के लिए बना हुआ एसी का और मदूर्ड डाइरी भी है चीक है चल जाएगा सर यह जो सारे डॉक्यमेंट चाहिए के सुमिट करने के कि मेल कर सकते हैं जाबा करना पड़े जिए यहां पर सार फोनमर सिस्व के लिए कुई दोकुमेंट भी लाना पड़ेया किया आएगे जो है तो देर लाग से कम है क्या के डॉक्यमेंट भणने पड़ेंगे अधर करते बिटाव् क्या कि अधर वजादे कर दोकुमेंट लाना पड़ेया किया तर फिड़ेट अधर अधर आइफिड़ाट इन्वनमर पड़ेट नहीं पर आपड़ेगा है है हमारे साथ जाइन हुए है हमारे अशिसेंद राइशा साथ यह नोडल आपी सरे स्कॉलर्शिप के है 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 हलो है सब्सक्राइब तो पर एक लख से का मैं सरे एक लखती से जार ठीक है फिर नहीं जरूरी नहीं लेने के लिए कुछ डोकुमेंट भी लाने पड़े हैं गया है हम नंबर सिक्स क्या है जिसमें बैंक से संबंद ही जानका नहीं रहती है सब्सक्राइब ले सकते हैं सर मेरे पापा की जॉब जो है वो चेंज हुई है लास्ट मन थी और उनका जो आयकर का जो प्रमान पत्र आयका जो प्रमान पत्र है वो थोड़ा कम का है लेकिन अभी सेलरी बढ़ गई है देखें मेरको चाहिए अब फाइनेंशेल बीस इकीस का मार्च इकीस तक का मार्च इकीस तक में तो पुराने वाले चल जाएगा नो जाएगा थे को एक था है एक यह संबल युच्ण वाले की ऑच्छ से कव आती है उसको करीब मार्च बात आती है मेशाद है जी दाने मार्च इए अ सब्सक्राइब करना पड़ेगी ना कि कुछ करना पड़ेगा हर साल करना पड़ता उसके वांपो और उसके लिए है कि आपको अब जाता है तो शुद्सक्राइब करना पड़ेगा आपका जैसे बीच में आगा चे मेने के ब्रेक लग जाता है या कुछ हो जाता तो वो श्कॉलर्शिप बंद हो जाती है इस अधिक बाइटिकल में लास्टियार अग्यार किसे अधिक इस थे इलेक्ट्रिकल ब्रांश सब्सक्राइब कर सकते हैं नहीं जिनका फास्टियर में होता है बीच में से नहीं बरता है मतलब कितना टाइम बाद आता है मार्च अप्रेल में आता है मैं दाविक करी गभी आगा कि अधियर में अगब ब्रांश चैंज करते तो क्या क्राइटिरियत है एगा फिर्ट्व्थ इस नहीं ब्रांश चैंज करते हैं अधि हाँ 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 अभी बीए में और नेक्स्ट येर में अगर चेंज करते अप्रेट करते तो फिर स्कॉलर्शिप में क्या नहीं जो आपको मिले की ब्रांच उसी का मिलेगा जैसे आपको बार मीडी करें फस्ट येर में सेकेंडियर में आइप या मेकनिकल होगी तो जो पर देश का मुली मासी होना चाहिए प्लस उनकी इंखम छे लाग से कम होना चाहिए ठीक है कॉन सी स्कॉलशिट इस इस बज़े तक अब कॉलेज की साइट में देख लीचे मेना नोटिस डाल दिया सारे अब करना चाहूं मां बीच में जी सर अब मेरे खासे आप लोगों का सेशन का टाइम इसका पूरा हो गया है सर को दूसरे काम भी है आपकी जो भी क्वरीज हैं आप हम को पोस्ट कर सकते हैं आपके जो सेक्शन के इंचार्जिस हैं उनको या डिपार्टमेंट कोडिनेटर को भेज सकते हैं लेकिन अभी अपने पास में सेशन लिमिटेड है और बाकी लोगों के साथ में समस्या हो सकती है अगर खरे सर मुझे पर्मिट करें तो मैं दूसरे क्लब को जो इनको इन्वाइट किया है उनको इसके लिए वाटसेप ग्रूप मैंने साथिका माडम को बोल दिया हो बना रही है तो उसमें इनकी जो कैरीज रहती है वो डाल सकते हैं अभी अभी जो सेक्शन से उसमें कुछ पोस्ट नहीं कर पाते हैं तो कि यह उर्टी फरष्ट इलगूप बनाने के लिए बोल दिया है तो उसमें कंदम सर को और इनलों को जोड़ देंगे जूली मर्नम को भी इसको बी जो भी क्षजन संगे और उसमें किस्टस प्राउस कर देंगे तो जॉब देतेंगे ठीक कंदम सथी तीक है Okay, so first year HOD, they will take care. Right. She will take care for this. So, sir, am I here with you? I have joined with Prathibim Club or SAE Club. Shorya Jain. Are you there? Yes. Shorya Jain. Harshal. Yes, sir. Yes, sir, can you start? SAE or Prathibim? Yes, sir, I am from Club. Okay, so you will start, please. This is your presentation. Now, I am leaving this because I am having a class. So, you please continue with your continuation of presentation and then hand it over to Prathibim. Okay. Yes, sir. So, my friends, now we are doing the club activities here. In that, we will do the SAE Club and Prathibim Club. After that, the program will be over. And then again, the video will be sent at the right time. Shashvat, you can start. Hello, everyone. My name is Shashvat Chauhan and I'm a former associate of SAE Supra Segment. I won't take much time. Let me tell you what SAE is. SAE India, or known as Society of Automotive Engineers India, is a platform that provides automotive space where you can create your own machine and compete on national level. And you can learn about building a machine, working as a team, and much more. Some of the key features include SAE is the most preferred technology body for knowledge and skill development of mobility professionals, students, and faculty. SAE has more than 10% of mobility professionals as members and is a self-sustaining society. Now, in a big organization, there are segments. In our college, there is Baha, dealing with off-road machines. Supra, dealing with the F1 segment, mostly aerodynamic. F.E. Cycle, dealing with efficient machine focused on electric vehicles. And Yarn, dealing with aero modeling. There might be a lot of automobile enthusiasts among you who will be looking for this exact same platform. This is a chance to be one of them. For further information, you can refer to the links given on your screen and in the chat box. Now, I would like to hand over the stage to Rohan, who will tell you something more interesting. Thank you so much for patiently listening. Thank you, Shashpur. Hello, everyone. This is Rohan Singh, coordinator from Club Pratibhim. Looking forward to the induction, I will be introducing the club to you all. Pratibhim, the Reflection of Art, is the official Fine Arts and Photography Club of our college, S.T. CIT Sindhaut. The club was formed on the 19th of August, 2011. That is, on the occasion of World Photography Day. So, you can say we are the arts enthusiasts of our college. With our team's combined effort, we encourage people to find others and blend in with people who have the common passion for fine arts and photography. The club is working under the guidance of Professor D.A. Sajnar and Mr. Alex Kutty. Now, over to you, Kareena. Hi, everyone. This is Kareena Vathan, coordinator from Club Pratibhim. Following DK's legacy, the club has thrived in every way possible, with the offline or online worlds. We have also bagged the Limka Book of Records in 2012 and India Book of Records in 2016. Yes, you guys have heard it right. We have bagged Limka Book of Records in 2012 and India Book of Records in 2016 for a graffiti painting event called Graphathon. The glimpse of what we mean by that is here for you all. झाल झाल कि झालुष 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 Matї झाल्य हो। हेलपिभवोकर्यद सेंदर की भ्यामुण कavorवोखः की प्यामुण .. bendогда सबस्क्राइ प Herausforder हुआ है I hope you all enjoy the video. Commencemos right. What you guys just witnessed with few of our past events. Check out the full videos on our Instagram handle. The link is provided in the chat box with links of our other social media handles. In the past year, we have also conducted online events including an online live painting Kickstarter workshop. As you all know, being an art and photography club, we always support artistic people and their work. So, after this induction, you can all go on instagram, post a story of what you create related to art and photography and tag us in it. We will give you a shout out if your work catches our eye. Now Rohan will tell you more about our social media reach. so for more than a year the college has been online but it never stopped us and our club for transpiring our shades we recently came up with our very own website on the 10th anniversary of our club pratikan along with the website we have an active social media presence on instagram facebook linkedin and even discord the links for which are available in the chat box so you can follow us on all our social media handles and even join our discord server to stay updated with what we bring for you guys the link for the membership form will also will be available to you soon kareena will announce an interesting surprise for which you can check out a discord server which has been crafted specifically to assist the bachelor 2025 with all their college needs even beyond the club over to you kareena now for the surprise launch we have planned a giveaway for all of you so for the same make sure you join our discord server the link for the discord server is provided in the chat box share your work with us in the giveaway channel now you all will be worried about the results so the results will be out on 10th november 6 pm winners will be selected on the basis of their creativity it is a great opportunity for all of you so please go and check our discord server share your work with with us and win exciting prizes now for further interaction other coordinators will take over hi everyone uh i'm shreya from club pratibhim so how are you all doing first year you guys can speak up uh we are all air to interact with you to answer your queries related to college or club so we can have a nice interactive session for a few minutes so hello hello i wonder if your platinum club also covers the videography stuff or not so uh you said that filmmaking so do we like uh summer films and film festivals as well like if we make films we haven't approached to film film festivals for right now but uh uh we can we can try i mean if if somebody proposals or something so yes we can definitely go for it but you know uh so i am saying that uh if we have already worked on a project on video so should we upload it on our discord yes you can please do share with us thank you so we'll have recruitments very soon and you can follow us on all our social media handles so you'll get to know okay but for now uh we'll be you will attend some of the events of the clubs and then recruitment will take place in few months okay yeah so how many of you like to like paint and do some photography you all can share with us we can just have you can share your views with us ma'am i am interested in photography okay that's great aditya i like paintings and drawing okay that's great you can join our discord server and share with us we'll love to see it one problem is there uh i am not using any media you are not on any social media yes it was in photography can you hear me hello no arian you aren't very audible uh just wanted to say something here that if any of the juniors are having any doubts you can also uh write your queries in the youtube live chat box we are also there you can see your doubts there as well okay so those who are not joined in this meet you can uh say whatever you want to say in the youtube live chat box as well okay arian shout some doubt didi is it for beginners and photography am i audible yeah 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 this this exact club is for photography and art enthusiasts so even if you have any interest in photography videography i said someone had doubt about videography as well uh if you have any interest in digital art as well you can join this club and uh you can learn uh you can learn so much more yeah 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 not just the fact that you know everything about it even if you're interested in knowing how things are done and you want to learn more then also you can this club can be for you just a second i think someone is saying something uh i was saying that uh for graphic designing and concept art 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 as well yeah yeah yes you can apply and we also and like we also can add painting so yes you can apply it and graphic design so copies are the users yeah especially in these online times uh you can visit our instagram page and our website and you can see a glimpse of uh our graphic designs as well in this online times uh for even for us the graphic designers have been very important so yeah uh as long as we are going forward with online and online events uh graphic designers are very much welcoming okay thank you ma'am any charge for joining this group yeah what any charge for joining this group no there are no charges we do have a membership form for you so basically i can explain something about membership form you can find the link for the membership form in the chat box as well uh so what membership form is about is basically during the offline events when college was offline and whenever we conduct offline events and in fact college will be offline soon enough i think after this semester in the month of january we'll be having on the offline classes again and then we'll also be having our offline events so during that there is a participation fee for offline events right so if you fill up the membership form and if you become a member of sati bim via via this membership form then there you will won't be charged any kinds of uh fee when you participate in our offline events and also you will be given a little bit uh privilege while you are uh trying to join the club whenever we have a recruitment we will obviously know about you since you are already a member of pratibim via this membership form so these are some of the pros that you can get with this membership form other than that everything is free the online events that we conduct the workshop the live workshop that we have conducted everything was free for everyone hope i was clear yes ma'am okay uh i think prasuk is if i'm pronouncing is right yeah yeah so if you know things already you can be better at there or other than that if even if you know nothing about it if you know nothing about photography but you have that much passion in you that you want to learn then you can we have a lot of seniors in this club who have in fact learned a lot they knew nothing about like we have a lot of people here in this meet as well that they knew nothing about what video editing was but slowly slowly they were able to excel in it as well when as our seniors guided us so we are also here to guide you so asa kuch nahi hai ki agar apko nahi aata hai to this club isn't for you just that passion that's not passion and enthusiasm is required from your side other than that you can anyone can learn anything i'm interested in animation yeah i think harshal uh should take take over for this question i think harshal you want an audible hello yeah one question for prasuk you can repeat your question i think he had some doubt about animation and animation making yes i think you can learn animation like after effects copy yes and you will get to know so much about different kinds of software and how to work on different softwares uh you can get so much exposure by being in a club or by working in a club but for now uh i think since you are you are all in first year so for now focus on just uh exploring yourself and exploring different clubs whatever suits you and just participate in different events whatever comes in your way and know what is good for you what love basically vibes with your talent and then go for it for now i don't think so you need to focus on uh recruitments or anything like that so wait for them and do participate in them other than that you can explore so many things like there we have our website we have a discord server as kareena previously said that you can join a discord server we have a giveaway there as well so you can go through our website and our instagram page our facebook our linkedin first year no no uh yeah first year me to have cobi as i said uh earlier uh just focus on exploring yourself and exploring things i don't focus on that you don't have to go to this club or not like that you don't have to go to this club like different clubs you participate according to yourself if you are an art and photography enthusiast so you can participate in the pratibims event or workshop so afterwards now you will have a lot of time for recruitment so now there are also no recruitments in the second semester or second year there will be recruitments do you have a photography club too? yes it's a fine arts and photography club it's a videography club there's no charge there's no charge there's absolutely no charge for joining any kinds of club like basically join a club with different people do you want to call the membership form payment gate do you want to call the membership form yeah as i said i just said membership form membership form is basically when you will have offline events which will be very soon like from january to where you will have offline college so since offline events are on a large level and if you want to know what i mean by that you can go to our instagram page you can watch movies for a lot of events so since those events which are on a large level so if you participate you have a fee participation fee so if you have a permanent membership form you have to become a member then you never have to pay the fee offline events then you have to pay the full lifetime and then you have to pay the offline event so once you participate then you will always have to be a member other than that when we are recruiting since you have already you will have to be a member so if you have already you will have to be a member there is this person who is so passionate and enthusiastic that that person became a member so just these benefits other than that membership form doesn't mean that you are in the club you are in the club in the club there is a different induction process there is a different personal interviews and that is a different thing which will not happen now for you we have events and workshops ma'am can we join more than two clubs? depends on how much you can work with because every club requires a lot of your time you have to manage your college studies with years like you will go to second and third year you will be busy and clubs is something if you join a club then you are a member of that club for lifetime I would say lifetime not just if you can manage two clubs very well you can depends on how well you can manage your time with your college studies if you have a future coaching that whatever aligns with you there is no hard and past rule that you have to do it thank you ma'am are there any more doubts if anybody wants to share anything yeah as we mentioned if you are an artistic and photographic person so what you can do is go to your instagram and you can upload a story of your art or photograph and you can tag an instagram page the instagram page is given here you can tag us so that we can see what your story is and we can see what you have uploaded and if it really catheterize if we really think that this is something really nice then we will give you a shout out on instagram okay you can fill the membership form according to your comfort ma'am i just tagged you in your story okay okay cool is anybody having any other doubts how many clubs are there other than Prathibim there are many clubs and you will be every club will come and introduce themselves abhi you were introduced with SAE and Prathibim soon you will be introduced with other official clubs as well so wait for that wait for that do we have coding clubs? yeah we do have technical clubs and like for example this SAE club is for electronics and electrical and mechanical people but we do have coding clubs as well they are specifically for CSID students can we join Prathibim as well? can we join Prathibim as well? simultaneously two clubs join or one of the clubs? yeah as I said we have people we have people in this Prathibim as well who are a part of two clubs in fact depends on how well you manage it just the thing is that if you commit to someone then keep that commitment doesn't mean that you have joined and then you are like that I don't have to do anything depending on your if you know that I can manage and I can commit to a work then you can there is no hard at all typically when the activities are conducted school sorry college hours or Sunday yeah see there is no for clubs you have usually this happens that club meetings are always after college hours because we ourselves don't want to disturb your college studies and all your college studies are one side and clubs are one side you don't need to disturb your college studies or your college hours for this obviously you have to keep that that when the college is done there are meetings later either online or offline and yes all the events are always on the weekends when your college is left okay all right okay so I think many people's doubts are clear I see that people are asking for club shitej and club shitej will be introducing them as well I think in future okay so I think we are done with all the doubts are there anything else yes what do you mean by that like equipments as in you are asking about cameras and paint and paint brushes and all these things yeah see you don't need to have a very professional you don't need to have a DSLR for being in this club or anything like that obviously if you have talents then you can do whatever you want and yeah our club do have a lot of equipment with ourselves we have all these equipments with us but okay if you have it then it's a boon for you only but if it doesn't it doesn't mean that you are restricts even if you don't have a camera or things like that so it doesn't mean that it doesn't mean that yes you can Shivans as I said all that matters is your enthusiasm and your will to learn okay there is a doubt Anuj see Anuj there are a lot of clubs in our club there are technical clubs there are these cultural clubs and there is this fine arts and photography club that is Pratibam there are other kinds of clubs as well there's a you know all the technical clubs basically include these coding clubs and SAE which include Baha and Supra and whatever was covered previously so there are different varieties and you can choose according to whatever suits you Recruitments for you all will probably happen in your second semester or second year as of now there is no recruitment for you since abhi aap just college mein ayo it's time for you to explore yourself it's better for you to take part in certain events take part in as many things as possible I have to fill the membership form now yes you can fill the form is open the form is live you can fill the form right now I see doubts in the YouTube live chat section as well yes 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 yeah we do have fests in our college as well but they only happen in offline mode so we hope offline college starts soon yes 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 we do have a robotics club in our college yes we do have a robotics club in our college sayyam please send the membership form again sayyam or vedanj yeah we do have a literary club as well there are many clubs and I think it's better if you guys explore on your own whatever there is you can see the even you can go to the SDSITS website and just go to the club section you can read a lot about different types of clubs there is a proper description of every club what every club does when was the club formed how many years have been the club running for and like for example Pratibim has cleared almost 10 years as of now you can read so much and I think it's better if you guys yourself explore everything it's time for you to start exploring that's why someone was saying until when can we register for the club when can you register for the club like until when until when okay this club will be sorry this form will be open for a week or so so you can till then you can decide whether you want to fill the form or not and for a week this form will be open and also you can as you can go to the Pratibim's website that is www.clubpratibim.in and even if you go to our website there is a section where there is a membership form that membership form is open throughout like it's never closed basically so even if you change your mind for example as of now you are having some doubts for filling the form but in future if you think that I want to fill the form and I want to have that membership with me then you can go to the website as well and you can fill the form from there if you have any kinds of queries there is a number also given in the chat box that number belongs to Harshal Yadav you can text him on WhatsApp for any doubts related to the club also please don't forget to join the discord server because the discord server is not just for club activities we have a very we try we have tried making our discord server in the most varied way possible not just doubts related to the club if you have any doubts related to in whatever the college life is going on and if you have any queries related to books if you even if we start with our offline college and if you are having any difficulties in finding hostels or anything basically any difficulties that you are facing while you are in college you can ask there in the discord server and you will be connected to seniors or anyone who can help you out okay member JSITS provide pressures party yes we do I think there are there have been batches that have had their freshers so yeah but all these things depends on offline mode so let's hope cheesy offline excuse me yes priyanch according to the schedule of our induction program there is no session for like coding clubs like code foster and all of that so how do we connect with those clubs I think they will connect to you very soon enough there can be changes in the schedule as well they will also try their best to connect with you and they might have a separate session of themselves okay thanks okay I see a doubt by Tanmay see this membership form is not mandatory only if you want to you can and even if you are not filling this membership form that doesn't mean that you can't participate in the clubs and that doesn't mean that you can't be in the club don't make it a restriction ki yeh membership form bharna hai bharna hai haita kuch ni hai it's all up to you okay it's just if you are not filling the membership form then in future in offline events you will have to pay a participation fee that's it I think a lot of doubts are resolved now ma'am how do we connect with you personally you can connect to the number that is given in the chat box you can also connect to your seniors on LinkedIn as well everybody is on LinkedIn nowadays other than that if you have any doubts specific doubts related to the club you can just text to that number that is given in the chat box I'll send it again thanks this number thanks ma'am participation fees okay ship participation fees basically depends on the type of event that we are having as of now I cannot tell what participation fees will be as the events are of future so I can't tell anything as of now yeah shivans see depends on college if the college goes on offline mode then and if we get permission from the college to conduct offline events then we will have offline events for sure but don't worry we will be soon having that offline life again very very soon okay so I think all the doubts are cleared and if you have any further doubts you can text to the number given in the chat box I think we should end now we should have a conclusion yeah sure we are done sure sure you will be provided with that okay so let's conclude this session I hope everybody here enjoyed and is enjoying the induction process all the very best for your college life and we hope to see you very soon on behalf of Flaq Pratibin thank you everyone thank you thank you ma'am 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 झाल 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 झाल